हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे। मेरा नाम है महेश कुमार और मैं आपका स्वागत करता हूं Agriculture & GK के इस ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पर। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं CUET PG Agriculture के एक एग्जाम पेपर के बारे में। Previous year paper है 2022 का जो पेपर हुआ था Agriculture PG का, ठीक है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। इससे पहले जो है हमने इससे पहले एक पेपर डिस्कस कर लिया है 2023 का Agriculture PG CUET का पेपर हमने डिस्कस कर लिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप वो वीडियो देख सकते हैं, लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देना चाहूँगा कि अगर आप CUET PG Agriculture exam की तैयारी कर रहे हैं तो हमारा प्लेटफॉर्म Agriculture & GK आपके लिए इसके लिए कोर्स लेकर आया है, ठीक है, जिस कोर्स से कि आप अपनी तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। इस कोर्स में आपको वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे, subject wise full length mock test आपके लिए इसमें है, ठीक है। साथ ही साथ आपको प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर इसमें मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर आपको मिल जाएंगे, एग्रीकल्चरल E-Book आप में इसको मिल, आपको इसमें मिल जाएंगी। साथ ही साथ आपके जो भी डाउट्स होंगे उन डाउट को सॉल्व करने के लिए आपके लिए स्पेशल सॉल्यूशन क्लासेस रखी जाएंगी, ठीक है। इस कोर्स को आप परचेज कर सकते हैं at an cost of 1499 rupees, मात्र 1499 रुपए में आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। इस कोर्स को परचेज करने के लिए आप हमारी वेबसाइट agriculturegk.in पर जा सकते हैं, वहां से आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही हमारी ऐप Agriculture & GK से भी आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। वीडियो का इसका जो लिंक है आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए अब एग्जाम की ओर बढ़ते हैं, पेपर की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। जैसे कि आप सभी जानते हैं जो CUET का पैटर्न है, ठीक है, जो CUET का पैटर्न है वो क्या हुआ है, चेंज हुआ है। उसमें सिर्फ पहले आपसे 100 क्वेश्चन पूछे जाते थे, जिसमें कि कौन से क्वेश्चन होते थे जो, ठीक है, जो 100 क्वेश्चन आपसे इसमें पूछे जाते थे पहले उसमें जनरल, ठीक है, उसमें क्वांट मैथमेटिक्स और जनरल क्वेश्चन आपसे पूछे जाते थे, ठीक है। बट अब जो है सिर्फ डोमेन सब्जेक्ट से यानी एग्रीकल्चर के ही आपसे 75 क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं, तो इसलिए हम सिर्फ डोमेन सेक्शन को ही इसमें डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जो हमारा इसमें फर्स्ट क्वेश्चन था वो क्या था, फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो है हमारे पास, thousand grain weight of wheat ranges between dash grams. क्या होता है कि जो थाउजेंड सीड वेट होता है, व्हीट ग्रेन का जो वेट होता है, जो थाउजेंड सीड का वेट कितने ग्राम तक होता है।
देखिए जल्दी से जल्दी, गुड आफ्टरनून यशवीर सिंह राजपूत जी, जल्दी से जल्दी हमारे साथ जुड़ जाइए। देखिए इस लाइव स्ट्रीम में जो लोग तैयारी कर रहे हैं CUET PG Agriculture की, उनके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहने वाली है, ठीक है। इसलिए जल्दी से जल्दी इस लाइव सेशन के साथ जुड़िए और साथ ही साथ इसको शेयर भी करें, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन पे आते हैं। जो फर्स्ट क्वेश्चन था, thousand grain weight of wheat ranges between, जो थाउजेंड सीड वेट होता है, ठीक है, थाउजेंड ग्रेन वेट होता है जो व्हीट का, वो कितने ग्राम होता है, कितने ग्राम के बीच में होता है वो? राइट आंसर क्या है इसका? 35 टू 50 ग्राम। कितना होता है? 35 टू 50। मोस्टली जो मेन जो इसका है एवरेज, एवरेज वेट जो लगभग 42 ग्राम होता है। कितना? 42 ग्राम थाउजेंड सीड वेट होता है व्हीट का, ठीक है। इस वेट को क्या कहते हैं? इस वेट को क्या कहा जाता है? टेस्ट वेट कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? टेक्निकली इसे क्या कहा जाता है? टेस्ट वेट कहा जाता है, राइट। जो थाउजेंड सीड वेट है क्या कहा जाता है उसे? टेस्ट वेट कहा जाता है। इसी के साथ जो एक और हमारे पास वेट मेजरमेंट करने के लिए फिनोमिनन होता है, क्या कहते हैं उसे? उसे एक तो होता है कौन सा? टेस्ट वेट, और एक होता है हमारे पास सीड इंडेक्स होता है, ठीक है। क्या होता है? सीड इंडेक्स होता है। सीड इंडेक्स में क्या होता है? सीड इंडेक्स कितने सीड्स का वेट होता है? वो होता है 100 सीड्स का वेट। कितने? जो 100 सीड के वेट को क्या कहा जाता है? सीड इंडेक्स कहा जाता है। और 1000 सीड का वेट जब हम लेते हैं, ठीक है, तो उसे क्या कहा जाता है? उसे टेस्ट वेट कहा जाता है। अब जो 1000 सीड हम लेते हैं, ये किसमें लेते हैं? ये लिया जाता है 1000 सीड वेट लिया जाता है जो स्मॉल सीडेड क्रॉप्स होती हैं, ठीक है। ठीक है, क्या होता है कि जो 1000 सीड वेट होता है, किसका? 1000 सीड वेट होता है जो स्मॉल सीडेड होते हैं, ठीक है। स्मॉल सीडेड जो भी ग्रेन्स होंगे, जो भी क्रॉप्स होती हैं स्मॉल सीडेड होती हैं, तो उनके 1000 सीड वेट लिया जाता है जिसे टेस्ट वेट कहते हैं। और साथ ही साथ जो कि बोल्ड सीडेड होती है, लार्ज सीड, जैसे मेज हो गया, ठीक है, मेज क्या है? बोल्ड सीडेड है, लार्ज सीड होता है, तो उसका क्या लिया जाता है? सीड इंडेक्स, यानी 100 सीड वेट उसका काउंट किया जाता है। तो जो व्हीट का होता है कितना होता है? अप्रोक्सीमेट 35 टू 50 ग्राम होता है इसका टेस्ट वेट, और जो एवरेज ऑन एन एवरेज कितना? 42 ग्राम होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Who is known as father of tillage? Tillage के फादर किसे कहा जाता है, किसे जाना जाता है? फादर ऑफ टिलेज के नाम से किसे जाना जाता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, क्या है इसका राइट आंसर? है जेथ्रो टल, ठीक है। कौन सा है? Jethro Tull is known as father of tillage. क्या कहा जाता है जेथ्रो टल को? फादर ऑफ टिलेज कहा जाता है। इन्होंने एक बुक भी लिखी थी जिसका क्या नाम था? जिसका नाम था हॉर्स होइंग हस्बेंड्री, ठीक है, हॉर्स होइंग हस्बेंड्री। ये बुक लिखी थी जेथ्रो टल ने, ये बुक लिखी थी हॉर्स होइंग हस्बेंड्री। इसमें उन्होंने डिफरेंट टिलेज के प्रिंसिपल प्रैक्टिसेस के बारे में बताया था, ठीक है। तो किसे माना जाता है फादर ऑफ टिलेज कहा जाता है जेथ्रो टल को। और इन्होंने कौन सी बुक लिखी थी? हॉर्स होइंग हस्बेंड्री इन्होंने बुक लिखी थी, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, मैच करना है लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच करना है, ठीक है। तो कौन सा है हमारे पास दिया है, व्हीट दिया है, ग्राउंडनट दिया है, राइस और मेज। और यहाँ पे क्या दी गई है, कुछ स्टेजेस दी गई हैं उनकी, ठीक है। जैसे पैनिकल इनिशिएशन है, सिल्किंग है, पैगिंग है और क्राउन रूट इनिशिएशन। ये क्या है, स्टेजेस हैं, ग्रोथ स्टेजेस होती हैं। जी हाँ, राइट आंसर है कौशल यादव जी, जेथ्रो टल। जेथ्रो टल को क्या कहा जाता है, फादर ऑफ टिलेज कहा जाता है। जी हाँ, Madhurima Raj ji, right answer B, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, जल्दी से इसका कमेंट में आंसर दीजिए। जो व्हीट है, ठीक है, व्हीट में कौन सी स्टेज होती है, व्हीट में आती है सी आर आई, यानी कि क्राउन रूट इनिशिएशन स्टेज। कौन सी स्टेज है, सी आर आई स्टेज है। क्रिटिकल इरिगेशन के लिए स्टेज होती है, मींस इस स्टेज पे क्या इरिगेशन मस्ट दी जानी चाहिए, किसमें, व्हीट क्रॉप में, ठीक है। मोस्टली कब होती है ये जो सी आर आई स्टेज होती है, ट्वेंटी टू ट्वेंटी टू डेज के अंदर में आती है, ठीक है। कब आती है, twenty two twenty two days after sowing. कौन सी स्टेज आती है व्हीट में, C R I stage. C R I stage में क्या होता है, जैसे व्हीट में डेवलपमेंट होती है दो टाइप के रूट्स की, ठीक है, दो टाइप के रूट की डेवलपमेंट होती है। कौन कौन सी होती है, एक होती है सेमिनल रूट्स, ठीक है, याद रखना कौन सी सेमिनल रूट्स होती हैं, और एक होती है कौन सी परमानेंट रूट्स, ठीक है। दो टाइप के रूट्स बनती है, राइट, दो टाइप की बनती है, सेमिनल रूट्स होती हैं और परमानेंट रूट्स होती हैं। सेमिनल रूट्स जो 20 और 21 डेज तक व्हीट में क्या करती है, ट्रांसपोर्ट का काम करती है, ट्रांसलोकेशन का काम करती है, ठीक है। और उसके बाद वो क्या हो जाती हैं, डिसअपियर हो जाती हैं और परमानेंट जो रूट्स होती हैं वो ग्रो करने लगती है। तो उस स्टेज को क्या बोलते हैं, सी आर आई स्टेज कहते हैं। जब जो परमानेंट रूट्स होती हैं वो ग्रो होने लगती हैं, वो डेवलप होने लगती है व्हीट में, उस स्टेज को क्या कहा जाता है, क्राउन रूट इनिशिएशन। और परमानेंटली पूरे लाइफ साइकिल तक वही रूट्स व्हीट प्लांट को नॉरिश करती हैं, ठीक है। क्या कहा जाता है उन्हें, क्राउन रूट इनिशिएशन उन्हें कहा जाता है, ठीक है। 20 टू 22 डेज, मोस्टली 22 डेज के पीरियड्स पे क्या होता है, ये जो क्राउन रूट इनिशिएशन स्टेज है ये व्हीट में आती है। नेक्स्ट है हमारे पास ग्राउंड नट, ठीक है। ग्राउंड नट में क्या होता है, पैगिंग। कौन सी प्रोसेस होती है, पैगिंग प्रोसेस होती है। इसमें क्या होता है, एक स्टॉक एमर्ज होता है जिसे क्या कहा जाता है, पैग कहा जाता है, ठीक है। और बोटेनिकली क्या कहा जाता है उसे, गाइनोफोर कहा जाता है। क्या कहा जाता है, गाइनोफोर कहते हैं। उस वो गाइनोफोर क्या होता है, वो मोस्टली जो भी स्टॉक होता है, ठीक है, जो फ्लावर स्टॉक होता है वहां से अमर्ज होके, ठीक है, जो बेस होता है फ्लावर का, उस फ्लावर के बेस से निकल करके, ठीक है, जो भी ग्राउंड नट का जो फ्लावर होता है, ठीक है, उस फ्लावर के बेस से निकल करके क्या होते हैं, जो पैग्स होते हैं, या गाइनोफोर होता है वो सॉइल में पेनिट्रेट करता है, ठीक है, सॉइल में पेनिट्रेट करते हैं, जिससे कि जो भी उसमें किस तरह का नेचर होता है उसका जियोट्रॉपिज्म नेचर होता है। किस तरह का होता है, जियोट्रॉपिज्म होता है, तो वो कहाँ की ओर ग्रो करता है, ग्रेविटी की ओर, यानी सॉइल के अंदर ग्रो करता है। और जो भी फ्लावर्स होते हैं उन फ्लावर को क्या करता है वो नियर टू दी सॉइल ले जाता है, ठीक है, सॉइल के पास ले जाते हैं, जिससे उसके बाद कौन सी प्रोसेस की जाती है, उसमें इंपॉर्टेंट प्रोसेस है ग्राउंडनट में कौन सी, जो अर्थिंग अप जिसे कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, अर्थिंग अप। अर्थिंग अप क्या हो जाती है, उससे इजी हो जाती है, ठीक है। और जैसा कि हमें पता है ये कैसा है, अंडरग्राउंड लेग्यूम होता है। ग्राउंडनट कैसा होता है, अंडरग्राउंड लेग्यूम होता है, और इसका जो पॉड फॉर्मेशन होती है वो कहाँ होती है, सॉइल के अंदर होती है। किसकी वजह से, क्योंकि जो पेग्स होते हैं वो क्या कर देते हैं, ओवरी को वो खींच करके यहाँ पर सॉइल के अंदर ले जाते हैं, ठीक है, नियर टू दी सॉइल ले जाते हैं। फिर उसके बाद जो प्रैक्टिस करते हैं उसमें अर्थिंग अप की प्रैक्टिस की जाती है, उससे फिर जो सॉइल में क्या होता है ये पॉड फॉर्मेशन करता है, ठीक है। फिर उसमें सीडिंग होती है, पॉड्स बनते हैं। क्यों होता है सॉइल में, क्योंकि किस चीज की जरूरत होती है, जो शेल बनती है ना पॉड की, जो ग्राउंडनट की जो शेल होती है वो किससे बनी होती है, उसके लिए कैल्शियम क्या है, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट होता है, ठीक है, कैल्शियम मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट होता है। और जैसा कि हम सभी जानते हैं जो कैल्शियम है किस तरह का न्यूट्रिएंट है, एक फिक्स फॉर्म में वो प्रेजेंट रहता है सॉइल में, ठीक है, किस फॉर्म में रहता है, फिक्स फॉर्म में वो प्रेजेंट रहता है, वो मोबाइल न्यूट्रिएंट नहीं है। प्लांट में किस तरह का है, वो इमोबाइल न्यूट्रिएंट है कैल्शियम। तो इसलिए क्या होते हैं, जो पॉड को शेल बनाने के लिए कैल्शियम की जरूरत होती है, तो इसलिए उसमें किस तरह का नेचर बनाया है कि वो जो पॉड्स होते हैं वो गाइनोफोर यानी कि जो ये पैगिंग स्टेज होती है इसकी वजह से कहाँ चले जाते हैं, सॉइल में, और वहां से वो उनकी शेल इजीली जो है उस कैल्शियम को एब्जॉर्ब कर लेती है, ठीक है, क्योंकि प्लांट में तो वो जा नहीं पाता, कैल्शियम इमोबाइल होता है, तो डायरेक्टली सॉइल से करते हैं, इसलिए क्या होता है ग्राउंडनट में ये फिनोमिनन होता है, ठीक है। नेक्स्ट दिया गया है कौन सा, राइस है। राइस में कौन सी स्टेज होती है, पेनिकल इनिशिएशन स्टेज। कौन सी होती है, पेनिकल इनिशिएशन स्टेज, जो पेनिकल एमर्ज होता है, जो भी स्टॉक है इसमें एमर्ज होता है, जिसमें क्या होते हैं फिर सीड्स लगते हैं, ठीक है। फिर आता है मेज। मेज में कौन सी होती है, सिल्किंग, ठीक है। सिल्किंग कौन सी स्टेज है, सिल्किंग जहां पर जो फीमेल इन्फ्लोरेसेंस वो डेवलप होती है उसे क्या कहते हैं, सिल्किंग कहते हैं। और जब मेज में कौन सी जो मेल इन्फ्लोरेसेंस डेवलप होती है उसे क्या कहा जाता है, उसे टेसलिंग कहा जाता है, ठीक है। जो पेनिकल इनिशिएशन स्टेज होती है लगभग 55 टू 60 डेज के अंदर ये होती है, ठीक है। नॉर्मल वैरायटीज में जो लगभग 110 से 120 दिन की जो राइस की ड्यूरेशनल वैरायटीज होती हैं, ठीक है। साथ ही साथ ठीक है, साथ ही साथ क्या होता है, जो नेक्स्ट आती है हमारे पास सिल्किंग स्टेज है, ठीक है। सिल्किंग स्टेज में भी इतना ही टाइम होता है, लगभग कितना 55 टू 65 डेज के बीच में जो सिल्किंग स्टेज होती है, ठीक है। फिर पैगिंग स्टेज आता है, पैगिंग भी 45 टू 50 डेज आफ्टर सोइंग होता है, किसमें, ग्राउंडनट में, ठीक है। इसी के साथ जो सीआरआई स्टेज कब होती है, ये 20 टू 22 डेज के अंदर में होती है, ठीक है। राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, arrange these crops in decreasing order of their crop duration under the same agroclimatic condition. ठीक है, मींस अगर इन क्रॉप्स को क्या कर दिया जाए, एक ही एग्रोक्लाइमेटिक में कंडीशन में क्या कर दिया जाए, ग्रो कर दिया जाए, सेम एनवायरनमेंट में इनको ग्रो कर दिया जाए, तो सबसे ज्यादा ड्यूरेशन किसकी होती है और सबसे कम किसकी होती है। हमने किस तरह करना है, इनको लार्ज ड्यूरेशन से शॉर्ट ड्यूरेशन तक क्या करना है, इनको हमने अरेंज करना है। ठीक है, जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इन क्रॉप में से ऑप्शन दिए गए हैं, कॉटन है, शुगर केन है, राइस है, ग्रीन ग्राम है और पर्ल मिलेट है। ठीक है, सबसे लॉन्ग ड्यूरेशनल क्रॉप इनमें से कौन सी है, जल्दी से कमेंट कीजिए, सबसे लॉन्ग ड्यूरेशनल क्रॉप कौन सी है, कॉटन है, शुगर केन है, राइस है, ग्रीन ग्राम है या पर्ल मिलेट है। ठीक है, जो इसका राइट आंसर कौन सा है, ऑप्शन बी इसका क्या है, राइट आंसर है। सबसे ज्यादा किसकी होती है, सबसे ज्यादा ड्यूरेशन है शुगर केन की। ठीक है, किसकी होती है, शुगर केन की, लगभग कितनी, 12 से 18 मंथ तक। ठीक है, एक से डेढ़ साल तक की क्या होती है, ड्यूरेशन होती है। ठीक है, और उसके बाद किसकी होती है, कॉटन की। ठीक है, कौन सा है फिर, कॉटन है। कॉटन में भी लगभग कितना, 140 से 180 दिन का टाइम लग जाता है। कितना, 140 से 180 डेज ले लेते हैं ये मैच्योरिटी के लिए। ठीक है, उसके बाद कौन सी आती है, राइस क्रॉप आती है। ठीक है, राइस क्रॉप भी कितना, 90 टू 110 डेज या 120 डेज तक क्या करते हैं, मैच्योर होते हैं जो राइस क्रॉप है। ठीक है, फिर उसके बाद आता है पर्ल मिलेट। ठीक है, पर्ल मिलेट भी कितना, लगभग 65 टू 70 डेज या कुछ कुछ वैरायटीज जो होती हैं वो 60 टू 65 डेज लेती हैं मैच्योरिटी के लिए। ठीक है, और फिर जो इसके लास्ट में कौन सा है, ग्रीन ग्राम है। ग्रीन ग्राम लगभग 55 डेज टू 60 डेज या ज़्यादा से ज़्यादा 65 डेज तक क्या हो जाता है, मेच्योर हो जाता है। ठीक है, जी हाँ, राइट आंसर है आपका मधुरिमा राज जी, शैलेंद्र कुमार राजपूत जी, <coughs> राइट आंसर आपका ऑप्शन बी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं अब। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, स्टेटमेंट्स दी गई हैं दो। ठीक है, इसमें से हमने क्या करना है, करेक्ट स्टेटमेंट्स को चूज करना है। ठीक है, कौन सी है, फर्स्ट स्टेटमेंट है कि ओरोबैंकी यानी कि broom rape is a total root parasite weed in rape seed and mustard. क्या है, ओरोबैंकी है, ये किस तरह का पैरासाइट है, ये एक बायोलॉजिकल पैरासाइट है। ठीक है, प्लांट पैरासाइट्स होते हैं। ठीक है, ये क्या कर देते हैं, ये कवर कर देते हैं प्लांट्स को, प्लांट में से पैरासाइटिक क्या करते हैं, ये वहां पर एक्शन करते हैं। ठीक है, प्लांट का जो न्यूट्रिशन होता है डायरेक्टली इनडायरेक्टली उसकी रूट से, स्टेम से जो भी ये पैरासाइट्स होते हैं ये लेते हैं। जो ओरोबैंकी है क्या दिया गया है, टोटल रूट पैरासाइट है किसमें, रेपसीड में और मस्टर्ड में। तो ये क्या है, राइट स्टेटमेंट है। ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट हमारे पास क्या दी गई है, स्ट्राइगा यानी कि विच वीड जिसे कहते हैं is a total stem parasitic वीड ऑफ सोरघम। इसमें क्या है, स्ट्राइगा सोरघम में तो है, ठीक है, सोरघम का तो क्या है, ये पैरासाइटिक वीड है, बट ये किस तरह का, ये टोटल स्टेम पैरासाइट नहीं होता, ये किस तरह का होता है, ये पार्शियल स्टेम पैरासाइट होता है। किस तरह का होता है, पार्शियल स्टेम पैरासाइट होता है। यानी कि जो फर्स्ट स्टेटमेंट है हमारी राइट है, सेकंड स्टेटमेंट क्या है, गलत है। जो टोटल स्टेम पैरासाइट कौन सा होता है, कसकटा जिसे कहते हैं, ठीक है, कौन सा होता है, कसकटा, यानी कि जिसे डोडर या अमरबेल के नाम से जानते हैं, वो किस तरह का होता है, वो टोटल स्टेम पैरासाइट होता है। और जो ये स्ट्राइगा है, ठीक है, स्ट्राइगा किस तरह का होता है, ये पार्शियल होता है, ठीक है। तो कौन सी है, फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी राइट है और सेकंड क्या है, रॉन्ग स्टेटमेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। यहाँ पर भी क्या करना है, लिस्ट को मैच करना है, ठीक है। दिया गया क्या दिया गया है, ब्लू वाटर है, वर्चुअल वाटर है, ब्लैक वाटर है, ग्रीन वाटर है, ठीक है। कि अलग अलग जगह पर जो वाटर है अलग अलग तरीके से क्या होता है, यूज किया जाता है, ठीक है। मींस इंडस्ट्रीज में यूज हो रहा है तो उससे कुछ और कहा जाता है, जो रिवर का वाटर है उसे क्या कहा जाता है। तो यहाँ पर इस तरीके से हमारे पास क्या है, क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है। जो ब्लू वाटर होता है, ब्लू वाटर किसे कहा जाता है, जो वाटर कहां पर प्रेजेंट होता है, लेक्स में, सीज में और रिवर्स में। कहां पर प्रेजेंट होता है, जो लेक्स में प्रेजेंट हो, सीज में प्रेजेंट हो और रिवर में जो प्रेजेंट होता है उसे क्या कहा जाता है, ब्लू वाटर उसे कहा जाता है, ठीक है। कौन सा इसका ऑप्शन है, सी इसका राइट आंसर है। जो क्या है, वर्चुअल वाटर जो होता है, वर्चुअल वाटर, ठीक है, जो वर्चुअल वाटर किसे कहा जाता है, जो वाटर कहां पर है, एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन में यूज किया जाता है, ठीक है। एग्रीकल्चर में इरिगेशन के लिए हम कोई वाटर यूज करते हैं तो उस वाटर को क्या कहा जाता है, वर्चुअल वाटर कहा जाता है। फिर आता है ब्लैक वाटर। ब्लैक वाटर किसे कहते हैं, जो डोमेस्टिक सीवेज और इंडस्ट्रियल वेस्ट जो वाटर होता है उसे क्या कहा जाता है, ब्लैक वाटर कहा जाता है। जी हाँ, राइट आंसर है आपका Madhurima Raj ji, option C right answer है इसका, ठीक है। और ग्रीन वाटर क्या होता है, ग्रीन वाटर किसे कहा जाता है, जो soil moisture and water present in plants, ठीक है। जो सॉइल में मॉइस्चर प्रेजेंट है, जो प्लांट ग्रोथ के लिए यूज में लाया जाता है और साथ ही साथ जो प्लांट के अंदर जो वाटर प्रेजेंट होता है उसे क्या कहा जाता है, ग्रीन वाटर उसे कहा जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी क्या है, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, which of the following mechanism do not encourage cross pollination. क्या क्वेश्चन पूछा गया हमसे कि ऐसा कौन सा मैकेनिज्म है जिससे कि क्रॉस पॉलिनेशन नहीं होती, मींस क्या होती है, सेल्फ पॉलिनेशन को वो प्रमोट करने वाला मैकेनिज्म है, ठीक है। कौन सा है, चार दिए गए हमारे पास, मेल स्टेरिलिटी हो गया, सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी, डायोसिज्म या कैस्मोगैमी। तो कौन सा होगा इसमें से जो क्या करता है, सेल्फ पॉलिनेशन को प्रमोट करता है और क्रॉस पॉलिनेशन को क्या करता है, वो रोक देता है। तो राइट आंसर क्या है इसका, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। कौन सा, कैस्मोगैमी। कौन सा है, कैस्मोगैमी है। कैस्मोगैमी में क्या होता है, जो भी जो फ्लावर होता है, जो पॉलिनेशन होनी होती है, ठीक है, मोस्टली किसमें होता है ये, जो भी हर्मेफ्रोडाइट के टाइप के फ्लावर होते हैं जिसमें मेल एंड फीमेल दोनों प्रेजेंट होते हैं। जो बाइसेक्सुअल फ्लावर होते हैं उसमें क्या होता है, बाइसेक्सुअल फ्लावर में कैज्मोगैमी फिनोमिनन होता है। कैज्मोगैमी में क्या होगा, जो भी पॉलिनेशन होती है, ठीक है, पॉलिनेशन उसमें हो जाती है, पॉलिनेशन होने के बाद उसमें एंथेसिस होती है, ठीक है, पॉलिनेशन उसमें फर्स्ट होती है, उसके बाद उसमें एंथेसिस, यानी कि जो फ्लावर जो ओपन होता है वो पॉलिनेशन के बाद में होता है, ठीक है। जो फ्लावर ओपन होगा कब होगा, पॉलिनेशन होने के बाद में फ्लावर ओपन होता है, तो उसमें उस फिनोमिनन को क्या कहा जाता है, कैज्मोगैमी कहा जाता है। जैसे राइस में भी इस तरह का होता है मैकेनिज्म, ठीक है, राइस में, बार्ले में, ओट्स में कौन सा मैकेनिज्म होता है, कैज्मोगैमी होता है, ठीक है। एक और होता है क्लिस्टोगैमी, वो भी राइस की ही, बार्ले और व्हीट की कुछ वेराइटीज में होता है। क्लिस्टोगैमी होता है वो, उसमें क्या होता है कि लाइफ टाइम जो भी फ्लावर होते हैं वो किस तरह के रहते हैं, क्लोज रहते हैं, अनओपन वो रहते हैं, ठीक है। किस तरह के रहते हैं, जो फ्लावर होते हैं वो अनओपन रहते हैं, वो हमेशा क्या रहेंगे, लाइफ टाइम वो क्लोज रहते हैं। तो वहां पर क्या होता है, क्रॉस पॉलिनेशन वहां पर बिल्कुल भी नहीं हो पाते। जो फॉरेन जीन है, फॉरेन जो पॉलन है वो वहां को उसको कंटेमिनेट नहीं कर पाते। तो कौन सा है राइट आंसर, कैज्मोगैमी है, जो कि क्या करता है, सेल्फ पॉलिनेशन को प्रमोट करता है और कंप्लीटली जो क्रॉस पॉलिनेशन को रोक देता है, ठीक है। इसके अलावा जितने भी दिए गए हैं कौन से हैं, मेल स्टेरिलिटी है, मेल स्टेरिलिटी भी किसको प्रमोट करता है, क्रॉस पॉलिनेशन को। सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी भी किसे प्रमोट करता है, क्रॉस पॉलिनेशन को, ठीक है। डायोसिज्म भी किसे प्रमोट करता है, क्रॉस पॉलिनेशन को। मेल स्टेरिलिटी में क्या होता है, जो मेल गैमेट होते हैं वो किस तरह के होते हैं, स्टेराइल होते हैं, ठीक है, इनवाइएबल होते हैं, वो क्रॉसिंग नहीं कर पाते। पॉलन ग्रेन जो भी होते हैं वो कैसे रहते हैं, वो स्टेराइल होते हैं, ठीक है। और सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी में क्या होता है कि सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी में जो पॉलन ग्रेन प्रोड्यूस होते हैं, जो मेल गैमेट होते हैं वो किस तरह के होते हैं, वो वाइएबल तो होते हैं पर वो सेल्फ पॉलिनेशन नहीं कर पाते, ठीक है। मींस वो अपने ही स्टिग्मा को फर्टिलाइज नहीं कर पाते, अपने ही जो वहां पर फीमेल स्टिग्मा है उसको फर्टिलाइज नहीं कर पाते, बट अगर वो किसी और उस पर जाते हैं, ठीक है, और स्टिग्मा पे जाते हैं तो वहां पर वो फर्टिलाइजेशन कर पाते हैं। तो उसे क्या कहते हैं, उस फिनोमिनन को सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी कहते हैं। सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी डिफरेंट टाइप से हो सकती है, मॉर्फोलॉजी की वजह से भी हो सकती है और जीन्स की वजह से भी हो सकती है। फिर आता है डायोसिज्म। डायोसिज्म मींस क्या प्रेजेंट है, जो मेल एंड फीमेल क्या है, डिफरेंट पोजीशन पे प्रेजेंट है या डिफरेंट प्लांट पे प्रेजेंट है, उसे क्या कहा जाता है, डायोसिज्म। तो ये हर एक जो फिनोमिनन है इसमें क्या होती है, फिर क्रॉस पॉलिनेशन की जरूरत होती है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, a plant with somatic chromosome number of two N plus three is known as. क्या है, कोई प्लांट है उसका जो क्रोमोसोम नंबर है कितना है, two N and plus three, ठीक है। क्या ऐड हो गया है उसमें, उसका जो डिप्लॉइडी क्रोमोसोम नंबर था, ठीक है, उसमें कितना ऐड हो गया है, थ्री उसमें ऐड हो गया। तो उस कंडीशन को क्या कहते हैं, देखिए जब भी क्या है टू एन हमारे पास ऑर्गेनिज्म है उसमें एक ऐड हो रहा है तो कितना हो गया, एक सेट में कितना क्रोमोसोम हो गए, वहां पर कितने हो गए, थ्री एन वहां पर हो गए। मीन्स क्या हो गया वहां पर, तीन वहां पर प्रेजेंट हो गए, मतलब टू प्लस वन कितने हो गए, थ्री हो गए। तो मीन्स उसे क्या कहते हैं, ट्राइसोमी उस कंडीशन को कहते हैं। क्या कहते हैं उस कंडीशन को, ठीक है, क्या कहा जाता है उस कंडीशन को, ट्राइसोमी उस कंडीशन को कहा जाता है। जब क्या हो जाता है, एक टू एन में डिप्लॉइड में एक क्रोमोसोम एक्स्ट्रा अगर सेट में आ जाए तो वहां पर तीन क्रोमोसोम उसे क्या कहा जाता है, ट्राइसोमी कहा जाता है। टू एन प्लस टू हो जाए तो उसे क्या कहा जाएगा, उसे टेट्रासोमी कहा जाएगा। और हमें क्या दिया गया यहाँ पर, टू एन प्लस थ्री दिया गया। तो मीन्स कितने हो रहे हैं एक सेट में, पांच क्रोमोसोम हो रहे हैं, तो क्या कहेंगे उसे, पेंटासोमिक। क्या कहेंगे, पेंटासोमिक कहेंगे। राइट आंसर क्या है इसका, जी हाँ राइट आंसर है आपका मधुरिमा राजी, राइट आंसर है, क्या कहेंगे उसे, पेंटासोमिक कंडीशन वो होती है जब क्या हो जाते हैं, तीन क्रोमोसोम ऐड हो रहे हो किसी डिप्लॉइड सेट में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, which one of the following breeding में approaches can be used for transfer of desirable successive gene in otherwise good good variety. ठीक है, कौन सा है जिसको जीन ट्रांसफर के लिए यूज में लाया जाता है, जो क्या है एक अच्छा मेथड होता है, एक डिजायरेबल सक्सेसिव जीन को क्या कर सकते हैं, उससे हम ट्रांसफर कर सकते हैं, तो कौन सा मेथड वो होता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या है, बैक क्रॉस मेथड। ठीक है, कौन सा मेथड है, बैक क्रॉस मेथड से क्या कर सकते हैं, इजी सक्सेसिव जीन ट्रांसफर किया जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास, the development of embryo from egg cell without fertilization is referred as. क्या है कि जो डेवलपमेंट होती है एग सेल से, किसकी, एम्ब्रियो की डेवलपमेंट कहाँ से होती है, एग सेल से, बट किस तरह की होगी वो, बिना फर्टिलाइजेशन के होगी। किस तरह की होगी, बिना फर्टिलाइजेशन के जब होते हैं। मोस्टली जो एम्ब्रियो डेवलप होता है वो किस तरह से होता है, वो फर्टिलाइजेशन से होता है। ठीक है, मींस दो तरह के आप सभी जानते होंगे कि दो तरह का मैकेनिज्म होता है फर्टिलाइजेशन का, जिसे क्या कहते हैं, ट्रिपल फ्यूजन, जिसे एक ट्रिपल फ्यूजन होता है और दूसरी सिंपल क्या होती है, फर्टिलाइजेशन, और कंबाइन क्या कहा जाता है उसे, डबल फर्टिलाइजेशन कहा जाता है। तो उसी डबल फर्टिलाइजेशन से एक तो क्या बनता है, एम्ब्रियो बनता है, और दूसरा क्या बनता है, जो फूड स्टोरेज टिश्यू, जिसे क्या कहते हैं, एंडोस्पर्म कहते हैं, वो बनता है। ठीक है, तो हमारे पास क्या दिया गया है, the development of embryo sac from egg cell without fertilization. ठीक है, कि मींस बिना फर्टिलाइजेशन के एग सेल के साथ फर्टिलाइजेशन मेल गैमेट की नहीं होती, बट फिर भी क्या हो जाता है, जो एम्ब्रियो बिना फर्टिलाइजेशन के उस, उस एग सेल से डेवलप हो जाता है, तो उसे क्या कहा जाता है। जी हाँ, राइट आंसर है आपका मधुरिमा राजी, पार्थेनोजेनेसिस। क्या कहा जाता है उसे, पार्थेनोजेनेसिस उस प्रोसेस को कहा जाता है जब बिना फर्टिलाइजेशन के एग सेल से जो है एम्ब्रियो डेवलप होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, read the statement below on consequences of inbreeding and choose the correct statement. ठीक है, इनब्रीडिंग से रिलेटेड कौन सी यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट है। ठीक है, स्टेटमेंट देख लेते हैं कौन सी है, variability reduced significantly within family. ठीक है, कि मींस एक ही फैमिली में क्या होती है, ज्यादा वेरिएशन नहीं होती है अगर वहां पर क्या हो रहा हो, इनब्रीडिंग हो रही हो, तो ये क्या है, राइट है। ठीक है, क्या होती है वहां पर वेरिएबिलिटी बहुत कम होती है जो भी इनब्रीडिंग से स्पीशीज तैयार होती हैं। ठीक है, यहाँ शैलेंद्र कुमार राजपूत जी राइट आंसर है आपका। ठीक है, इंक्रीज इन होमोजाइगस इंडिविजुअल्स। ठीक है, दूसरा क्या स्टेटमेंट दी गई है कि होमोजाइगस जो इंडिविजुअल्स हैं वो इंक्रीज होते हैं इनब्रीडिंग से। जी हाँ, ये भी क्या है, राइट है। फिर क्या दिया गया है, डिक्रीज इन हिटरोजाइगस इंडिविजुअल। क्या है, डिक्रीज होता है, किसमें डिक्रीज होता है, हिटरोजाइगस जो इंडिविजुअल्स होते हैं उनमें क्या आता है, डिक्रीज आता है। ठीक है, नेक्स्ट स्टेटमेंट हमारे पास क्या दी गई है, नेक्स्ट स्टेटमेंट दी गई है हमारे पास selection within family will be effective. क्या कहा गया यहाँ पर है कि इनब्रीडिंग करने से मींस इनब्रीडिंग के लिए हम इनब्रीडिंग के लिए ही सेलेक्ट करें, एक ही फैमिली के अंदर बार बार सेलेक्ट करें तो वो ज्यादा फायदेमंद या इफेक्टिव रहता है। तो ये क्या है, गलत है। ठीक है, ये ज्यादा इफेक्टिव नहीं रहता क्योंकि क्या हो जाता है यहाँ पर इनब्रीडिंग डिप्रेशन हो जाता है। क्या आता है यहाँ पर, इनब्रीडिंग डिप्रेशन। जब क्या करते हैं कंटिन्यूस बार बार क्या करते हैं, सेल्फिंग कराते रहते हैं। ठीक है, एक ही फैमिली के अंदर बार बार मीटिंग की जाती है तो वहां पर इनब्रीडिंग डिप्रेशन जनरेट हो जाता है। क्या आता है वहां पर, इनब्रीडिंग डिप्रेशन वहां पर जनरेट हो जाता है। तो सिलेक्शन ये किस तरह की है, ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। एक ही फैमिली के अंदर बार बार क्रॉसिंग कराने से क्या होता है, वहां पर इनब्रीडिंग डिप्रेशन आ जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्या दिया गया हमारे पास, recessive gene will be marked by dominant counter counterparts के जो रिसेसिव जीन होते हैं वो किसके द्वारा मार्क किए जाते हैं, जो डोमिनेंट वहां पर जीन प्रेजेंट होता है वही रिसेसिव जीन को क्या करते हैं, वो मार्क करते हैं। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है कौन सा है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। ठीक है, जो दो स्टेटमेंट्स है ये किस तरह की है, रॉन्ग है। ए बी एंड जो सी स्टेटमेंट्स है वो क्या है, राइट है रिलेटेड टू इनब्रीडिंग। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगले क्वेश्चन में हमारे पास क्या दिया गया है, असर्शन दिया गया है, रीजन दिया गया है। ठीक है, असर्शन पढ़ लेते हैं। After DNA replication a new double helix consisted of one old strand and other is newly synthesized strand. क्या बात की गई यहाँ पर, डीएनए रेप्लिकेशन की बात की गई कि जब भी डीएनए रेप्लिकेशन होती है उसमें जो भी स्ट्रैंड बनते हैं, जैसे हम सभी जानते हैं किस तरह का होता है डीएनए, डबल हेलिकल स्ट्रक्चर होता है, उसमें क्या होते हैं, दो स्ट्रैंड्स होते हैं। ठीक है, तो पूछा क्या गया यहाँ पर, क्या बताया गया, डीएनए रेप्लिकेशन के बाद में क्या होता है, दो स्ट्रैंड बनते हैं, एक उसमें पुराना स्ट्रैंड रहता है और एक क्या होता है, नया सिंथेसाइज होता है। तो ये क्या है, राइट है। क्या बनता है, एक उसमें न्यू स्ट्रैंड होता है और एक किस तरह का होता है वहां पर जो ओल्ड स्ट्रैंड होता है। ठीक है, फिर दूसरा जो रीजन दिया गया, रीजन क्या है, DNA replication is both conservative and semi conservative type. तो ये क्या है, रॉन्ग है, क्योंकि जो डीएनए रेप्लिकेशन है किस तरह की है, वो सेमी कंजर्वेटिव टाइप है, कंजर्वेटिव टाइप नहीं है। क्योंकि सेमी कंजर्वेटिव टाइप है, एक उसमें न्यू स्ट्रैंड सिंथेसाइज होता है और दूसरा किस तरह का स्ट्रैंड सिंथेसाइज होता है उसमें, दूसरा उसमें पहले से जो स्ट्रैंड प्रेजेंट है उसी के ऊपर बेसिस लगते जाते हैं और एक न्यू स्ट्रैंड सिंथेसाइज होता है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है, राइट है, बट सेकंड स्टेटमेंट क्या है, रॉन्ग है, ठीक है। तो थर्ड इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा A is true but R is false. Next question है, स्टेटमेंट दी गई है हमारे पास, ठीक है, कौन सी स्टेटमेंट है, फर्स्ट है कि Taichung native one is the first dwarf variety of rice developed by crossing. Taichung native one क्या है, ड्वार्फ वैरायटी है, राइस की फर्स्ट ड्वार्फ वैरायटी थी और वो किसने, क्रॉसिंग से बनाई गई थी, ठीक है, किससे बनाई गई थी, वो क्रॉसिंग से बनाई गई थी। तो ताइचुंग वन कौन सी है, नॉर्मली किस नाम से जानते हैं हम इसे, टी एन वन के नाम से, ठीक है, टी एन वन के नाम से जानते हैं। सबसे पहली क्या थी, ये ड्वार्फ वैरायटी थी, ये क्या है, राइट है, ठीक है। I R eight is the first dwarf hybrid rice variety released for cultivation. कौन सी है, दो स्टेटमेंट्स हमारे पास दी गई है, ठीक है। इसका जो राइट आंसर क्या है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है कि जो स्टेटमेंट फर्स्ट क्या है ट्रू है, स्टेटमेंट सेकंड क्या है रॉन्ग है, ठीक है। जो टी एन वन क्या थी, वो फर्स्ट ड्वार्फ वैरायटी थी राइस की, क्रॉसिंग से बनाई गई थी, कहाँ बनाई गई थी, ताइवान में ये बनाई गई थी, ठीक है। और जो I R eight है वो वैरायटी किसने बनाई थी, वो International Rice Research Institute Manila Philippines में बनाई गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Consider the following statement in reference to cross pollination, cross pollinated crop, ठीक है। Cross pollinated, cross pollinated crop के रेफरेंस में ये स्टेटमेंट हमें देखनी है, ठीक है। फर्स्ट क्या दिया गया हमारे पास, inbred line based single cross hybrid is homozygous and homogeneous, ठीक है। सेकंड क्या दिया गया, inbred line based single cross hybrid is heterozygous and homogeneous. Third क्या दी गई हमारे पास, composites are heterozygous and heterogeneous. फिर है कि जो जनरल कंबाइनिंग एबिलिटी यानी कि जीसीए जिसे कहते हैं of the component lines are tested in composite variety development. और लास्ट दिया गया है स्टेटमेंट हमारे पास, जो भी जनरल कंबाइनिंग एबिलिटी है उसे किस में टेस्ट किया जाता है, सिंथेटिक कल्टीवार में उसमें टेस्ट किया जाता है। किसके रेफरेंस में पूछी गई है हमसे, ये पूछी गई है क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप के रेफरेंस में। तो कौन सी स्टेटमेंट है, जो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, ठीक है। स्टेटमेंट बी कौन सी है हमारे पास, inbred line based single cross hybrid is heterozygous and homogeneous. जी हाँ, ये क्या है, राइट है। जो भी इनब्रीड लाइन होती है जो कि सिंगल क्रॉस से तैयार किए हुए हाइब्रिड्स होते हैं तो वो किस तरह के होते हैं, हेटेरोजाइगस होते हैं बट होमोजीनियस होते हैं, ठीक है, हेटेरोजाइगस होते हैं बट होमोजीनियस होते हैं। फिर आता है जो composite are heterozygous and heterogeneous. जो कंपोजिट्स होते हैं, कंपोजिट्स कैसे बनाए जाते हैं, जो कंपोजिट्स वैरायटी है आपने अक्सर सुना होगा, जो भी कौन कौन से हैं, कौन कौन से हैं, जो भी कौन कौन सी वैरायटीज होती है, कंपोजिट होता है, सिंथेटिक्स वैरायटीज होती हैं, ठीक है। सिंथेटिक वैरायटी किसे कहते हैं, वो वैरायटीज जो कि क्रॉसिंग से बनाई जाती हैं, ठीक है। मींस जो कंपैटिबल क्रॉसेज हैं उनकी लाइंस बनाई जाती है और उसमें क्या की जाती है, क्रॉसिंग उनमें कराई जाती है, उससे जो वैरायटी तैयार होती है उसे क्या कहते हैं, सिंथेटिक वैरायटी कहते हैं। और जो कंपोजिट वैरायटीज होती हैं, ठीक है, जो कंपोजिट वैरायटीज होती हैं उन कंपोजिट वैरायटीज में क्या होता है, जो भी सीड्स होता है अलग अलग वैरायटीज का, जो कि क्या होती हैं आपस में क्रॉस कंपैटिबल, तो उन अलग अलग वैरायटीज का, सुपीरियर वैरायटीज का, सुपीरियर कैरेक्टरिस्टिक वाली वैरायटीज को उनके सीड को क्या कर दिया जाता है, मिक्स कर दिया जाता है, फिर उसके बाद उनकी सोइंग कर दी जाती है, ठीक है। मिक्स करने के बाद उनको सो किया जाता है और फिर उनमें क्या देखी जाती है, जनरल कंबाइनिंग एबिलिटी देखी जाती है, ठीक है। तो जो इसका राइट आंसर कौन सा है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, कौन सी, और लास्ट कौन सा है, जनरल कंबाइनिंग एबिलिटी कहां पर देखी जाती है, सिंथेटिक में। किसमें देखी जाती है, सिंथेटिक में जनरल कंबाइनिंग एबिलिटी देखी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, How many kind of genotype are possible in F2 if four gene are segregating independently? ठीक है कि F2 में कितने पॉसिबल जीनोटाइप बन सकते हैं अगर चार जीन क्या हो रहे हो, इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट कर रहे हो, ठीक है। इंडिपेंडेंटली अगर सेग्रीगेट हैं चार जीन तो F2 में वो कितने वो जीनोटाइप बनाएंगे। तो इसका राइट आंसर कितना है, 81, ठीक है। 81 क्या है, इसका राइट आंसर है, 81 टाइप के जीनोटाइप्स बनेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, यहाँ पर भी क्या करना है, मैच करना है, लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच करना है, ठीक है। मेटासेंट्रिक दिया गया है, एक्रोसेंट्रिक है, टीलोसेंट्रिक है और एसेंट्रिक है। ये क्या है, क्रोमोसोम है, ठीक है। क्रोमोसोम को क्या कहा जाता है, मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम होते हैं, एक्रोसेंट्रिक ये किस बेसिस पे होते हैं कि उनमें जो सेंट्रोमियर है, ठीक है, जो भी सेंट्रोमियर प्रेजेंट है वो किस पोजीशन में प्रेजेंट है उसके बेसिस पर क्या है, ये टाइप्स हैं क्रोमोसोम के। जैसे जो मेटासेंट्रिक है, मेटासेंट्रिक में कहाँ प्रेजेंट होगा, मिडल में, ठीक है, in mid way of a chromosome. जब जो क्रोमोसोम के बिल्कुल बीचों बीच क्या प्रेजेंट होता है, क्रोमोसोम के बिल्कुल बीचों बीच में प्रेजेंट होगा सेंट्रोमियर, तो उसे क्या कहेंगे, उसे मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम उसे कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है उसे, मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम उसे कहा जाता है। फिर आता है कौन सा, सेकंड है हमारे पास कौन सा, एक्रोसेंट्रिक क्रोमोसोम। कौन सा है, एक्रोसेंट्रिक क्रोमोसोम है। एक्रोसेंट्रिक कौन सा है, जिसका centromere placed to an arm close to one end, ठीक है, एक आर्म में होगा जिसका भी, बट वो किस तरह होगा, एक एंड के क्लोज में होगा बट पूरे एंड पर नहीं होता, ठीक है, एंड से क्या होता है, थोड़ा क्लोज होता है, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, एक्रोसेंट्रिक कहते हैं। फिर आता है टिलोसेंट्रिक, ठीक है, टिलोसेंट्रिक में क्या होता है, बिल्कुल जो क्रोमोसोम है, ठीक है, उस क्रोमोसोम के बिल्कुल साइड में प्रेजेंट होता है, ठीक है, बिल्कुल उसके एज में प्रेजेंट होता है, उसे क्या कहा जाता है, ठीक है, बिल्कुल एज में प्रेजेंट होता है, उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है टिलोसेंट्रिक। जब सेंट्रोमियर कहा हो बिल्कुल एज में प्रेजेंट हो, उसे कहा, कहा जाता है टिलोसेंट्रिक। फिर आता है एसेंट्रिक, ठीक है, एसेंट्रिक में क्या होता है, क्रोमोसोम विदाउट सेंट्रोमियर, जिस क्रोमोसोम में सेंट्रोमियर प्रेजेंट ही नहीं होता उसे क्या कहा जाता है, एसेंट्रिक क्रोमोसोम कहा जाता है। राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो स्टेटमेंट्स दी गई हमारे पास। स्टेटमेंट फर्स्ट है soluble sources of calcium are gypsum and phosphogypsum. जी हाँ, ये क्या है, राइट स्टेटमेंट है। जो भी सॉल्यूबल सोर्सेज हैं, मींस जिससे हम क्या करते हैं, कैल्शियम प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, सॉइल की रिक्लेमेशन में यूज किया जाता है, कौन सा है, जिप्सम है और फॉस्फोजिप्सम है, ठीक है, राइट है ये। फिर क्या आता है, gypsum is used for reclamation of sodic soil, ठीक है, कौन सी स्टेटमेंट दी गई हमारे पास कि जिप्सम किसे करता है, सोडिक सॉइल को रिक्लेम करने में हेल्पफुल रहता है, तो ये भी क्या है, राइट है, ठीक है। सोडिक सॉइल को कौन रिक्लेम करने के लिए क्या डाला जाता है, उसमें जिप्सम डाला जाता है, और जो जिप्सम है और जो फॉस्फोजिप्सम है वो किस तरह के हैं, सॉल्यूबल टाइप के होते हैं, ठीक है, सॉल्यूबल सोर्सेज हैं कैल्शियम के। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है select the correct group of statement, ठीक है, यहाँ पर भी करेक्ट ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट को हमने क्या करना है, सेलेक्ट करना है। जो फर्स्ट स्टेटमेंट दी गई है हमारे पास, hygroscopic water is mostly non liquid. क्या स्टेटमेंट दी गई है कि जो हाइग्रोस्कोपिक वाटर होता है वो किस तरह का होता है, नॉन लिक्विड होता है। ये क्या थे, इस क्वेश्चन को ड्रॉप कर दिया गया था, ठीक है, 43 नंबर क्वेश्चन और जो 44 नंबर क्वेश्चन, यहाँ पर क्या थे ऑप्शंस यहाँ पर आगे पीछे हो गए थे, ठीक है, गलत ऑप्शन आ गए थे यहाँ पर, तो 43 और 44 जो क्वेश्चन है इनको ड्रॉप कर दिया गया था, ठीक है। तो 45 क्वेश्चन पर आते हैं, ठीक है, 45 क्वेश्चन है, यहाँ हमारे पास असर्शन दिया गया है, रीजन दिया गया है, ठीक है। असर्शन है the colloidal surfaces of humus are negatively charge. जो भी ह्यूमस है, ठीक है, ह्यूमस किससे, जो ऑर्गेनिक मैटर के डिकम्पोज होने से क्या बनता है, ह्यूमस बनता है, ठीक है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है। ये किस तरह का होता है, नेगेटिवली चार्जेस होते हैं। कोलाइडल सरफेसेस जो होते हैं ह्यूमस के वो नेगेटिवली चार्ज होते हैं, तो ये क्या है, राइट है, ठीक है, क्या है, राइट स्टेटमेंट है। The negative charges arises from expose functional group like hydroxyl, carboxylic and phenolic. जी हाँ, ये भी क्या है, राइट है, ठीक है। ह्यूमस किस तरह का है, ऑर्गेनिक मैटर से बनता है, ऑर्गेनिक मैटर यानी कि उसमें क्या प्रेजेंट है, उसमें हाइड्रोक्सिल प्रेजेंट होगा, कार्बोक्सिल और फिनोलिक्स। जैसे प्लांट्स है, प्लांट्स में क्या होते हैं, सेकेंडरी मेटाबोलाइट जैसे फिनोलिक्स हो गए वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। साथ ही साथ जैसे अमाइंस होते हैं उसमें प्रेजेंट, ठीक है, अमाइड्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो वो अमाइड क्या रिलीज करते हैं, हाइड्रोक्सिल आयन को वो डिकम्पोजिशन के टाइम पे रिलीज करते हैं। क्या करते हैं, हाइड्रोक्सिल यानी कि जो OH नेगेटिव आयंस होते हैं उन्हें वो रिलीज करते हैं। कौन सा चार्ज कैरी करते हैं, नेगेटिव, और इसी की वजह से जो ह्यूमस है उसके सरफेसेस पे किस तरह के नेगेटिव चार्ज उसके सरफेसेस पर होते हैं। तो क्या है, जो दोनों स्टेटमेंट्स क्या है, ट्रू है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, which one of the following is aerobic asymbiotic nitrogen fixing bacteria. कौन सा इसमें ऐसा बैक्टीरिया है जो किस तरह का है, एरोबिक है और साथ में एसिम्बायोटिक है। एरोबिक मींस ऑक्सीजन के प्रेजेंस में वर्क करता है, ठीक है जी। नहीं, सारे क्वेश्चन इसमें स्टेटमेंट टाइप नहीं है, पर बहुत से क्वेश्चन जो है सीयूईटी में अक्सर स्टेटमेंट में पूछे जाते हैं, ठीक है। अदर सिंगल ऑप्शन के भी आपके पास इसमें क्वेश्चंस होते हैं बहुत से, बट मैक्सिमम क्वेश्चन इसमें स्टेटमेंट से भी और असर्शन और रीजन से भी पूछे जाते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है हमारे पास कि एरोबिक एरोबिक और एसिम्बायोटिक बैक्टीरिया कौन सा है। एरोबिक मीन्स जो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में रेस्पायर करता है और साथ ही साथ एसिम्बायोटिक है मीन्स वो एक सिम्बायोसिक सिम्बायोसिस का रिलेशनशिप नहीं बनाता प्लांट के साथ, वो म्यूचुअल बेनिफिशियल का उस तरह का उसमें कोई भी उसमें एसोसिएशन नहीं होती। तो कौन है इसका राइट आंसर क्या है, एजोटोबैक्टर है। बाकी जो क्या है राइजोबियम है, राइजोबियम क्या बनाता है, ये क्या है symbiotic nitrogen fixing bacteria. But जो एजोटोबैक्टर है, एजोटोबैक्टर किस तरह का है, एसिम्बायोटिक और aerobic fixing bacteria nitrogen mostly किसमें, ये व्हीट में भी क्या करता है, नाइट्रोजन फिक्सन करता है, ठीक है, नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, study of soil in relation to growth and development of plant is known as, ठीक है। जब स्टडी की सॉइल की स्टडी की जाती है किसके रिलेशन में, ग्रोथ ऑफ प्लांट के रिलेशन में जब हम क्या करें, सॉइल को स्टडी करें तो उसे क्या कहा जाता है, ठीक है, किसके मीन्स जब हम relation to soil, relation to plant हम सॉइल की स्टडी करते हैं तो उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है इडेफोलॉजी, ठीक है। क्या है इसका राइट आंसर है, इडेफोलॉजी उसे कहा जाता है। और जब हम क्या करते हैं, सॉइल की स्टडी करते हैं तो उसे क्या कहा जाता है, पेडोलॉजी उसे कहा जाता है। मीन्स जब हम इंडिविजुअली सॉइल को स्टडी करते हैं उसे पेडोलॉजी कहा जाता है, और जब in relation to plant study की जाती है सॉइल की तब उसे इडेफोलॉजी कहा जाता है, राइट। नेक्स्ट आता है soil genesis. Soil genesis mean जब हम सॉइल के जेनेसिस की यानी कि जो सॉइल फॉर्मिंग जो भी प्रोसेसेस हो गई, कौन से फैक्टर्स होते हैं, तो सॉइल फॉर्मेशन की जब हम बात करते हैं उसकी स्टडी करते हैं तो उसे क्या कहते हैं, सॉइल जेनेसिस। जी हाँ, राइट आंसर है आपका इडेफोलॉजी। ठीक है, क्या कहते हैं? इडेफोलॉजी कहा जाता है जब हम सॉइल की study in relation to plant करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Volatile substance emitted by the ripening fruits is known as. कौन सा वोलेटाइल सब्सटेंस है जो राइपनिंग के ड्यूरिंग फ्रूट से क्या होता है, रिलीज होता है। ठीक है, वोलेटाइल सब्सटेंस है, फ्रूट राइपनिंग में भी उसी का यूज किया जाता है। कौन सा है? हार्मोन है। कौन सा? इथाइलिन। ठीक है, कौन सा हार्मोन है? इथाइलिन। ठीक है, volatile substance emitted by the ripening fruit. ठीक है, राइपनिंग फ्रूट से जो वोलेटाइल सब्सटेंस रिलीज होता है ड्यूरिंग राइपनिंग, तो उसे क्या कहते हैं, कौन सा सब्सटेंस होता है वो? इथाइलिन होता है। फ्रूट राइपनिंग के लिए क्या होता है, ये रिस्पॉन्सिबल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच करना है। ठीक है, क्या दिया गया है हमारे पास? राइबोसोम्स है, पेरोक्सिसोम्स है, माइटोकॉन्ड्रिया है और गोल्जी बॉडीज है। ठीक है, इसका क्या करना है हमने, मैच करना है। क्या दिया गया है? राइबोसोम। जैसा कि सभी जानते हैं राइबोसोम्स क्या होते हैं, प्रोटीन सिंथेसिस करते हैं। क्या होता है राइबोसोम्स में? प्रोटीन सिंथेसिस होती है। और क्या कहा जाता है इसे? Protein factory of the cell कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्रोटीन फैक्ट्री ऑफ सेल किसे कहा जाता है? राइबोसोम्स को कहा जाता है। ठीक है, क्योंकि इसमें क्या होते हैं, मैक्सिमम जो भी प्रोटीन्स होते हैं राइबोसोम्स में सिंथेसिस होती है उनकी सेल्स के अंदर। ठीक है, फिर आता है कौन सा, पेरोक्सिसोम है। फिर हमारे पास माइटोकॉन्ड्रिया है। माइटोकॉन्ड्रिया भी क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया क्या कहा जाता है, power house of the cell कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है, power house of the cell कहा जाता है, क्योंकि रेस्पिरेशन के बाद जो भी एनर्जी रिलीज होती है, ठीक है, वो एनर्जी कहाँ पर स्टोर होती है, in the form of ATP वो एनर्जी स्टोर होती है। और कहाँ पे स्टोर होती है, वो एनर्जी स्टोर होती है माइटोकॉन्ड्रिया में। तो इसलिए क्या कहा जाता है उसे, power house of the cell कहा जाता है। ठीक है, जो गोल्जी बॉडीज हैं, ठीक है, गोल्जी बॉडीज में क्या कैरी करती हैं, सेल वॉल होती हैं, उसमें भी सेल वॉल्स होते हैं। ठीक है, पेरोक्सिसोम किसमें, फोटो रेस्पिरेशन में हेल्पफुल होते हैं। किसमें, जो फोटो रेस्पिरेशन होती है, लाइट के प्रेजेंस में जो रेस्पिरेशन होती है, उसमें कौन हेल्प करता है, पेरोक्सिसोम्स उसमें हेल्प करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in C four plant the first stable product of photosynthesis is. क्या है, जब भी सी फोर प्लांट्स में, यानी कि कौन से प्लांट्स होते हैं ये सी फोर प्लांट्स होते हैं, इनमें सी फोर प्लांट्स की कैटेगरीज में कौन से प्लांट आते हैं जिसमें क्या होता है, जो एक रेस्पिरेशन साइकिल के ड्यूरिंग क्या होता है, उसमें फोर कार्बन एटम फिक्सेशन होती है। इनकी वाटर यूज एफिशिएंसी किस तरह की होती है, हाई होती है। और इनमें क्या पाई जाती है, क्रेंज एनाटॉमी इनमें पाई जाती है। क्या पाई जाती है, क्रेंज एनाटॉमी इनमें पाई जाती है। क्रेंज एनाटॉमी का क्या मतलब होता है कि इसमें दो तरह की सेल होती हैं, एक एपिथेलियल सेल्स होती हैं, ठीक है, कौन सी, एक एपिथेलियल सेल्स होती हैं, ठीक है, और दूसरी कौन सी होती है, बंडल शीथ सेल्स, ठीक है, कौन सी, जो बंडल शीथ सेल और एपिथेलियल सेल, इन दो सेल्स में क्या होती है, यहाँ पर इनमें फोटोसिंथेसिस अकर होती है। किसमें, जो सी फोर प्लांट है, जी हाँ, horticulture is our culture, oxalate acetic acid, जी हाँ यही होता है। कौन सा प्रोडक्ट है सी फोर का, राइट आंसर है आपका कौन सा है, ऑक्सैलो एसिटेट या ऑक्सैलो एसिटिक एसिड जिसे कहते हैं, वो क्या है, प्रोडक्ट होता है किसका, फर्स्ट प्रोडक्ट होता है। शैलेंद्र कुमार राजपूत जी राइट आंसर है आपका भी, ऑप्शन बी राइट आंसर है, ठीक है। कौन सा होता है, सी फोर का ऑक्सैलो एसिटेट होता है। वहीं पर जो सी थ्री होते हैं उनका कौन सा होता है, फॉस्फोग्लिसरेट, ठीक है। जो फॉस्फोग्लिसरिक एसिड होता है वो किसमें, सी थ्री प्लांट्स में फॉर्म होता है, ठीक है। सी थ्री प्लांट में क्या फॉर्म होता है, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड फॉर्म होता है। कार्ब उससे मोस्टली सी फोर प्लांट में क्रेंज एनाटॉमी पाई जाती है, ठीक है। बंडल शीथ सेल और जो एपिथेलियल सेल्स होती हैं, मेसोफिल सेल्स जो होती हैं, ठीक है, उन मेसोफिल सेल्स में क्या होता है, ठीक है, कौन सी, मेसोफिल सेल्स, ठीक है, मेसोफिल सेल और बंडल शीथ सेल में क्या होती है, यहाँ पर फोटोसिंथेसिस होती है, ठीक है। तो फर्स्ट जो स्टेबल प्रोडक्ट बनता है वो ऑक्सैलो एसीटेट या ऑक्सैलो एसिटिक एसिड होता है सी फोर प्लांट में, और सी थ्री प्लांट्स में कौन सा होता है, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड होता है, ठीक है, कौन सा, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास, one molecule of glucose after respiration produces, ठीक है, ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल रेस्पिरेशन के बाद कितने मॉलिक्यूल प्रोड्यूस करता है एटीपी के, ठीक है, कितने मॉलिक्यूल प्रोड्यूस करता है एटीपी के। इसका जो राइट आंसर कौन सा है, राइट आंसर है इसका ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। कितने, 38 एटीपी प्रोड्यूस करता है। कितने एटीपी प्रोड्यूस करता है, 38 एटीपी प्रोड्यूस करता है। किस तरह से होता है, जैसे वन मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज, ठीक है, वन मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज कौन सा होता है, C six H twelve and O six, ठीक है। ये क्या है, ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल होता है। ये किसकी प्रेजेंस में, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में। रेस्पिरेशन कब होती है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होती है, और रेस्पिरेशन से ठीक उल्टी प्रोसेस कौन सी होती है, फोटोसिंथेसिस की होती है, ठीक है, कौन सी होती है, फोटोसिंथेसिस की होती है। जी हाँ, राइट आंसर है Kusum Pandey ji, option C right answer है इसका, ठीक है। इस तरह एक मॉलिक्यूल है और साथ ही साथ ऑक्सीजन के प्रेजेंस में किसके, O2 यानी ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, और किसकी अवेलेबिलिटी में, जो भी एंजाइम्स होते हैं, ठीक है, कौन से जो एंजाइम्स होते हैं किसे ब्रेक डाउन करते हैं, वो ग्लूकोज को ब्रेक करते हैं। तो उन एंजाइम्स की उसमें क्या प्रोड्यूस करते हैं, ये इस तरह का ये रिएक्शन को प्रोड्यूस करते हैं। कौन सा है ये, सिक्स CO2 produce होता है। क्या प्रोड्यूस होता है यहाँ पर? सिक्स CO2 produce होता है प्लस सिक्स H2O produce होता है, ठीक है, और plus thirty eight ATP molecule generate होते हैं एक रेस्पिरेशन साइकिल से, ठीक है। कितने होते हैं? 38। तो इस तरह से क्या होती है, ये कौन सी प्रोसेस है? ये रेस्पिरेशन की प्रोसेस होती है। और इसी का उल्टा कहाँ पर होता है? फोटोसिंथेसिस में, ठीक है। फोटोसिंथेसिस में किस चीज का यूज होता है? कार्बन डाइऑक्साइड का यूज होता है, वाटर का यूज होता है in the presence of sunlight. किसकी प्रेजेंस में? सनलाइट की प्रेजेंस में। किसमें? क्लोरोफिल में, ठीक है। कहाँ पर होती है ये? क्लोरोफिल में या क्लोरोप्लास्ट में ये रिएक्शन होती है सनलाइट के प्रेजेंस में। और क्या बनाती है ये? ये बनाती है ग्लूकोज और साथ ही में क्या रिलीज करती है? ऑक्सीजन को रिलीज करती है, ठीक है। जो रेस्पिरेशन है, जी हाँ, रिएक्शन बैलेंस होगी आपकी, सिक्स ओ टू हो गया यहाँ पर, ठीक है, सिक्स एच टू और सिक्स सी ओ टू, तो बैलेंस हो गई है इक्वेशन, ठीक है। जो रेस्पिरेशन से ठीक उल्टी प्रोसेस कौन सी होती है? रेस्पिरेशन से फोटोसिंथेसिस, ठीक इसमें उल्टा होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Meloidogyne incognita which causes stunting of gladiolus plant and their yellowing is, कौन सा होता है? मिलोडोगाइनी क्या है? ठीक है, नाम से ही पता लग गया होगा क्या है ये, निमेटोड है। कौन सा है? रूट नॉट निमेटोड है। क्या कॉज करता है? स्टंटिंग कॉज करता है ग्लेडियोलस में, और साथ ही साथ क्या हो जाता है वहां पर, ठीक है, क्या हो जाता है साथ ही साथ वहां पर येलोइंग हो जाती है, ठीक है। ये जो ग्लेडियोलस के प्लांट्स हैं, जो फ्लावर्स होते हैं, वो किस तरह में येलो उसमें टर्न हो जाते हैं, किसकी वजह से? जो रूट नॉट निमेटोड होते हैं, ठीक है। मिलोडोगाइनी इनकॉग्निटा जिसे कहते हैं, क्या है ये? एक निमेटोड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। एरियोसोमा लेंजिजेरम, ठीक है, लेनिजेरम, एरियोसोमा लेनिजेरम वूली एफिड जिसे कहते हैं, is an important pest in which of the following, ठीक है, किसमें है वूली एफिड सबसे ज्यादा, किसका एक इंपॉर्टेंट पेस्ट है, किसमें सबसे ज्यादा आता है? जल्दी से कमेंट कीजिए। वूली एफिड टोमेटो में, कार्नेशन में, एप्पल में या ब्लैक पेपर में? जो वूली एफिड पेस्ट है किससे सबसे ज्यादा इन्फेक्ट करता है? जी हाँ, राइट आंसर है मधुरिमा राज जी आपका एप्पल में। किसमें? एप्पल में सबसे ज्यादा इन्फेस्ट करता है ये, ठीक है, इन्फेक्ट करता है किस तरह का? ये एक तरह का इसमें क्या होते हैं, सिल्क की तरह इसकी बॉडी पे मांस होता है, ठीक है, पूरे के पूरे ये किसको, ये स्टेम को कवर कर देता है, ठीक है, जो स्टेम में भी ये लग जाता है, साथ ही साथ जो भी ब्रांचेस होते हैं ब्रांचेस पर भी ये होता है, ब्रांचेस के साथ साथ जो लीव्स होती हैं, ठीक है, उन लीव्स की जो पीटियोल्स होती हैं उसको भी क्या कर देते हैं, ये कवर कर देते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, छोटे छोटे इसके अंदर एफिड होते हैं। एफिड किस तरह के होते हैं, वुली मास, मीन्स ऐसा लगता है जिस तरह की वहां पर कॉटन फंसी हुई हो, ठीक है, उस तरह से होता है, ठीक है। पुराने टाइम में इसमें क्या यूज किया जाता था, इंसेक्टिसाइड एंडोसल्फान का यूज किया जाता था, ठीक है। बट अब जो है वो एंडोसल्फान भी क्या हो गया है, बैन हो गया है। तो आजकल जो भी मोस्टली कौन से आते हैं, जैसे कि जो क्लोरोपायरीफॉस प्लस साइपरमेथ्रिन का भी एक कॉम्पोजिशन आता है, ठीक है, उसको भी एप्पल ग्रोअर्स आजकल इसमें मोस्टली यूज में लाते हैं इसको किल करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है according to the botanical classification cashew belongs to, ठीक है, कैश्यू की फैमिली कौन सी है, सिंपल सा क्वेश्चन है, कौन सी है, एनाकार्डियेसी, ठीक है। जी हाँ, राइट आंसर है हॉर्टिकल्चर इज आवर कल्चर, ठीक है, राइट आंसर है आपका। शैलेंद्र कुमार राजपूत जी आपका भी राइट आंसर था, ठीक है, कौन सा है, एनाकार्डियेसी, ठीक है, एनाकार्डियेसी फैमिली से कौन सा बिलोंग करता है, कैश्यू नट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, which among the following is an edible podded variety of garden peas of dual purpose, ठीक है, इनमें से कौन सी वैरायटी है, जल्दी से कमेंट कीजिए कौन सी वैरायटी है जो एडिबल पर्पस की है, ठीक है। साथ में जो आप ऑप्शन जो आंसर कर रहे हैं कृपया साथ साथ में इसका क्वेश्चन नंबर भी लिखते रहें ताकि मैं इजीली आइडेंटिफाई कर पाऊँ, ठीक है। कौन सी है edible pod variety garden pea की, इनमें से कौन सी है, ऑप्शन दिए गए हैं काशी मुक्ति है, बोनेविली है, ठीक है, या अर्का अपूर्वा है, या पालमप्रिया है। जी हाँ, हम ट्रांसलेट करके हिंदी में ही आपको क्वेश्चन इनको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, हिंदी में ट्रांसलेट किया जा रहा है। ठीक है, रितेश कुमार जी आपका राइट आंसर है ऑप्शन सी। कुसुम पांडे जी हाँ, राइट आंसर कौन सा है इसका, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है कौन सा, अर्का अपूर्वा, ठीक है। अर्का अपूर्वा किस तरह की है, स्वीट पी की वैरायटी है और जो ठीक है गार्डन पी की वैरायटी है, गार्डन पी की सॉरी गार्डन पी की वैरायटी है अर्का अपूर्वा और डुअल पर्पज में यूज की जाती है। डुअल पर्पज मीन्स इसको कुक करके भी इसको, ठीक है, कुक करके भी इसको यूज में लाया जाता है और साथ एज अ सैलेड भी इसको, एज अ टेबल पर्पज भी इसको यूज किया जाता है, ठीक है। कुक करके भी इसको खा सकते हैं और एज अ सैलेड भी इसको खाया जा सकता है। जी हाँ, राइट आंसर है आपका मधुरिमा राज्य अपूर्वा, ठीक है, कौन सी, Arka Apoorva dual purpose edible podded variety है गार्डन पी की। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, Which of the following is responsible for rooting of semi hardwood cutting of hibiscus, ठीक है, सेमी हार्डवुड कटिंग हिबिस्कस की जब हम करते हैं उसमें रूटिंग के लिए हम किसका यूज करते हैं।
सॉरी कुसुम यादव जी, ठीक है, कौन सा है इसमें? Which of the following is responsible for rooting of semi hardwood cutting of hibiscus? ठीक है, जो भी सेमी हार्डवुड कटिंग होती है हिबिस्कस की, उसमें रूटिंग के लिए, रूटिंग इनिशिएशन के लिए किस हार्मोन का यूज किया जाता है? जी हाँ, राइट आंसर है आपका horticulture is our culture, Madhurima Raj ji, Ritesh Kumar ji, right answer है आपका ऑप्शन डी। ठीक है, आईबीए यूज किया जाता है। कौन सा? इंडोल ब्यूटेरिक एसिड है। क्या है ये? एक तरह का ऑक्सिन है। ठीक है, ये ऑक्सिन किसे प्रमोट करता है? रूट ग्रोथ को प्रमोट करता है। ठीक है, मोस्टली सिर्फ हिबिस्कस में ही नहीं, जो भी हम कटिंग अप्लाई करते हैं, जो जिसमें भी हम कटिंग से प्रोपागेशन करते हैं, शैलेंद्र कुमार यादव जी राइट आंसर आपका। ठीक है, जिससे भी हम कटिंग से जिस भी क्रॉप को हम प्रोपागेट करते हैं, चाहे वो रोज हो चाहे कोई और क्रॉप हो, किसका यूज किया जाता है रूटिंग के लिए? उसमें आईबीए का यूज किया जाता है। ठीक है, दो मेथड से इसको यूज में लाया जाता है। एक होता है कौन सा मेथड? सोकिंग मेथड का। ठीक है, कौन सा? सोकिंग मेथड को यूज में लाया जाता है, जिसमें मोस्टली कितना 100 या 200 या ज्यादा से ज्यादा कितना 500 ppm तक का आईबीए की कंसंट्रेशन का सॉल्यूशन बनाया जाता है और उसमें उसको 15 से 20 मिनट या एक घंटे तक क्या रखा जाता है। ठीक है, वो कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है। और साथ ही में दूसरा मेथड होता है इसमें एक कौन सा, उसे कहते हैं क्विक डिप मेथड। ठीक है, कौन सा मेथड होता है? क्विक डिप मेथड होता है, जिसमें लगभग कितना 5000 ppm तक का आईबीए कंसंट्रेशन को यूज किया जाता है, 5000 ppm तक की, और उसमें क्या किया जाता है, सिंपल एक बार में डिप किया जाता है। ठीक है, ठीक है, क्या किया जाता है उसमें क्विक डिप मेथड में 5000 ppm तक का सोल्यूशन बनाया जाता है आईबीए का। ठीक है, इस ppm कंसंट्रेशन का, और फिर उसमें एक बार डिप करके फिर उसको रख दिया जाता है। ठीक है, उसको क्या कर दिया जाता है, प्लांट कर दिया जाता है, तो उसे क्या कहते हैं, क्विक डिप मेथड। इस तरह से दो मेथड का यूज करके जो आईबीए है उसे अप्लाई किया जाता है कटिंग्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास, ये भी सिंपल सा क्वेश्चन है कि where is the central institute of arid horticulture located. ठीक है, एरिड हॉर्टिकल्चर का जो इंस्टीट्यूट है वो कहाँ पर लोकेटेड है, कहाँ पर लोकेटेड है? बीकानेर में। कहाँ पर है? बीकानेर में लोकेटेड है। बीकानेर राजस्थान में क्या है, central institute for arid horticulture located है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है match list one with list two. ठीक है, यहाँ पे क्या दिया गया हमारे पास, क्रॉप दी गई है और लिस्ट टू में उसकी कुछ वेराइटीज दी गई है, हमें इनको मैच करना है इसमें।
जी हाँ पालक सोबू जी आपका भी राइट आंसर है। पलक साहू जी, मधुरिमा राज जी राइट आंसर है आपका, ठीक है। जो कंफ्यूज हो रहे होंगे अगर आप, जो एरिड का कईयों ने क्या किया, जोधपुर इसका लिखा था, ठीक है। जो जोधपुर है वहां पर क्या है, कजरी है, क्या है वहां पर है सेंट्रल एरिड जोन जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो जोधपुर में है, बट जो एरिड हॉर्टिकल्चर है वो कहाँ पर है, बीकानेर राजस्थान में है, ठीक है। जो central arid zone research institute वो कहाँ पर है, वो जोधपुर में है, ठीक है। लिस्ट वन में दिया गया है पियर है हमारे पास, जो पियर की वैरायटी कौन सी है, पियर की वैरायटी पियर है, ठीक है। उसके बाद पोमग्रेनेट है, लीची है और कौन सा है, ग्रेप है। पियर की वैरायटी कौन है, बार्टलेट, ठीक है। मींस ए का कौन सा है, टू है, ठीक है। तो ऑप्शन बी क्या है, राइट आंसर है इसका, कौन सा है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, ठीक है। ऑप्शन बी राइट आंसर है, कौन सा है, बार्टलेट किसकी वैरायटी है, पियर की वैरायटी है, ठीक है। पोमग्रेनेट की कौन सी है, बेदना, ठीक है। जो बेदाना है किसकी वैरायटी है, पोमग्रेनेट की है। लीची की वैरायटी कौन सी है, रोज सेंटेड जो है लीची की वैरायटी है। और जो ग्रेप की, ग्रेप की कौन सी वैरायटी है, <clears throat> अनाबे शाही, ठीक है। अनाबे शाही किसकी, ग्रेप की वैरायटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Late blight is an important disease of potato, ठीक है। लेट ब्लाइट से रिलेटेड यहाँ पर स्टेटमेंट दी गई है। फर्स्ट क्या दिया गया हमारे पास, late blight is an important disease of potato. फिर इसके बेसिस पे स्टेटमेंट दी है कि Phytophthora is the causal organism of late blight of potato. क्या है, राइट स्टेटमेंट है ये, ठीक है। फाइटोफ्थोरा क्या कॉज करता है, फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टेंस ही late blight of potato cause करता है। Kufri Chipsona is resistant to late blight in the plants, ठीक है। फिर दिया गया है late blight is a viral disease of potato, किस तरह का है, ये फंगल डिजीज है, ठीक है। Disease free seed should be planted, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ठीक है। स्टेटमेंट ए भी राइट है, बी भी राइट है, ठीक है, और डी राइट है, ठीक है। कौन कौन सी है, A B and D only, तो सी ऑप्शन क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। कौन सी है, कुफरी चिप्सोना रेजिस्टेंट है, किसके लिए, कुफरी चिप्सोना लेट ब्लाइट के लिए रेजिस्टेंट वैरायटी कौन सी है, कुफरी चिप्सोना लेट ब्लाइट के लिए रेजिस्टेंट वैरायटी है। और मोस्टली किसमें यूज किया जाता है इसे, जो चिप्स बनाई जाती है उसमें जो है कुफरी चिप्सोना वैरायटी का यूज किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास, given below are two two statements, ठीक है। स्टेटमेंट्स दी गई हमारे पास यहाँ पर। फर्स्ट स्टेटमेंट है apomixis is an asexual reproductive process that does not involve nuclear और सेलुलर फ्यूजन, ठीक है, कि क्या है, जो भी एपोमिक्सिस है वो एक क्या है, एसेक्सुअल प्रोसेस है जिसमें कि जो न्यूक्लियर फ्यूजन हो गया या सेलुलर फ्यूजन होगा उसकी कोई भी जरूरत नहीं होती, ठीक है, बिना न्यूक्लियर के, बिना सेलुलर फ्यूजन के जो एपोमिक्सिस अकर होती है और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, तो क्या, क्या है, राइट है, ठीक है। फिर क्या आता है नेक्स्ट हमारे पास, embryo may develop from an unfertilized egg cell और another cell within the embryo sac. ये भी क्या है, राइट स्टेटमेंट। जो एम्ब्रियो है वो डेवलप कहाँ से हो सकता है, अनफर्टिलाइज एग से भी वो डेवलप हो सकता है, जिसे क्या कहते हैं हम, पार्थेनोजेनेसिस जिसे कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, पार्थेनोजेनेसिस जिसे कहते हैं। और साथ ही साथ जो भी अदर सेल्स प्रेजेंट होती है एम्ब्रियो सैक में, ठीक है, चाहे वो इंटेग्यूमेंट्स की सेल हो, न्यूसेलर सेल हो, ठीक है, उनसे भी क्या हो सकता है, जो एम्ब्रियो सैक है वो जो एम्ब्रियो होता है वो डेवलप कर सकता है। तो क्या है, दोनों स्टेटमेंट्स क्या है, ट्रू है, स्टेटमेंट वन एंड टू आर ट्रू, ठीक है, दोनों स्टेटमेंट क्या है, राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिर से हमारे पास क्या दी गई है, स्टेटमेंट्स दी गई हैं, ठीक है, कौन कौन सी है, auxin are a group of plant bioregulator which primary responsible for ripening of fruit. या क्या है, बायोरेगुलेटर क्या है, प्लांट ग्रोथ हार्मोन है, ठीक है, राइपनिंग नहीं कॉज करता, क्या किस लिए होता है, ये ग्रोथ के लिए होता है, डेवलपमेंट के लिए होता है, सेल एलोंगेशन के लिए ऑक्सिन होता है, तो ये क्या है, रॉन्ग स्टेटमेंट है, ठीक है। Fruits are basically of two types on the basis of ripening, climacteric and non climacteric. ये क्या है, राइट स्टेटमेंट है। तो स्टेटमेंट फर्स्ट क्या है, राइट है, ठीक है, स्टेटमेंट फर्स्ट रॉन्ग है और सेकंड क्या है, करेक्ट है, ठीक है। तो ऑप्शन डी क्या है इसका राइट आंसर, ऑप्शन डी नहीं, कौन सा ऑप्शन इज ये, ठीक है, ऑप्शन सी क्या है इसका राइट आंसर है। कौन सा, ऑप्शन सी की जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो क्या है, रॉन्ग है, सेकंड स्टेटमेंट क्या है, राइट है, ठीक है। राइपनिंग के बेसिस पे फ्रूट को दो टाइप में डिवाइड किया गया है, ठीक है, किसमें किया गया है, दो टाइप में डिवाइड किया गया है। एक होता है कौन सा, क्लाइमेक्ट्रिक फ्रूट होता है, और दूसरा कौन सा होता है, नॉन क्लाइमेक्ट्रिक फ्रूट होता है, ठीक है। क्लाइमेक्ट्रिक फ्रूट क्या होता है कि मीन्स जिस फ्रूट को जब हम डिटैच कर लेते हैं प्लांट से, अगर हम उसको मैच्योरिटी में डिटैच कर लें तो उसके बाद क्या हो जाता है, वो राइप हो जाता है। बट जो नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट होते हैं, अगर उनको मैच्योरिटी पर मीन्स बिना राइप किए हुए मैच्योरिटी पर ही उनको निकाल लिया जाए तो वो क्या होते हैं, वो राइप नहीं करते। मीन्स उनकी राइपनिंग के लिए क्या है, उनका प्लांट में लगा रहना जरूरी होता है, तो उन्हें क्या कहते हैं, नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट्स कहते हैं। क्लाइमेट्रिक में आ जाते हैं जैसे एप्पल हो गया, पियर हो गया, ठीक है, ये किस में आते हैं, क्लाइमेट्रिक फ्रूट्स में आते हैं। और नॉन क्लाइमेट्रिक में जैसे लीची हो गया, पाइनएप्पल हो गया या सिट्रस हो गया, ठीक है, वो किस टाइप के फ्रूट्स में आते हैं, नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट्स में आते हैं। तो किसके बेसिस पर है ये, राइपनिंग के बेसिस पर ये क्लासिफिकेशन दी गई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है micro propagation is an efficient alternative method of vegetative propagation. ये जो माइक्रो प्रोपागेशन है, ठीक है, माइक्रो प्रोपागेशन क्या है, मींस हम किसका यूज कर रहे हैं, माइक्रो पार्ट्स का यूज करेंगे, ठीक है, एक सेल का यूज करके, टिश्यू का यूज करके या प्लांट के पार्ट का यूज करके, ठीक है, एक टिश्यू लेवल पे भी करते हैं उसको, सेल लेवल पे भी किया जाता है, ऑर्गन लेवल पे भी किया जाता है, ठीक है, मीन्स एक कंप्लीट लीफ से भी कर सकते हैं या लीफ की एक सेल से भी हम क्या कर सकते हैं, न्यू प्लांट को जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है micro propagation. In vitro technique से न्यूट्रिएंट मीडिया में और कंट्रोल्ड कंडीशन में क्या किया जाता है, माइक्रो प्रोपागेशन की जाती है, ठीक है, कंट्रोल्ड कंडीशन में की जाती है माइक्रो प्रोपागेशन। तो इससे रिलेटेड हमारे पास दिए गए हैं स्टेटमेंट्स, ठीक है, तो कौन कौन से हैं, true to type plants are produce. जी हाँ, जो माइक्रो प्रोपागेशन से क्या प्रोड्यूस कर सकते हैं हम, ट्रू टू टाइप इसमें से हम प्रोड्यूस कर सकते हैं, जो कि कैसे होते हैं, आइडेंटिकल होते हैं, ठीक है। जितने भी प्लांट्स प्रोड्यूस किए जाते हैं वो कैसे होते हैं, आइडेंटिकल होते हैं, जिससे वो प्रोड्यूस किए जा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट दिया गया है multiplication of disease and virus free plant. जी हाँ, किसकी मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं हम, डिजीज फ्री और वायरस फ्री प्लांट्स की हम किससे, माइक्रो प्रोपागेशन के थ्रू हम इससे डिजीज फ्री और वायरस फ्री प्लांट्स प्रोड्यूस कर सकते हैं। थर्ड दिया गया है round the year production of plant is not possible. तो ये किस तरह का है, ये रॉन्ग है। तो क्या कर सकते हैं हम, राउंड the year कभी भी हम इन विट्रो कंडीशन में सीजन का कोई इफेक्ट नहीं होगा, बाहर की कंडीशन का कोई इफेक्ट नहीं होगा, तो ये क्या है, रॉन्ग स्टेटमेंट है। फिर आता है हमारे पास next, rare and endangered variety can be conserve, ठीक है, ये भी क्या है, राइट है। जो रेयर वैरायटीज होंगी, वैल्यूएबल जो स्पीशीज होंगी और जो एंडेंजर्ड स्पीशीज होंगी उनको हम क्या कर सकते हैं, कंजर्व कर सकते हैं। जी हाँ, राइट आंसर है, राइट आंसर है आपका पलक साहू जी, राइट आंसर है कौन सा है इसमें, ऑप्शन सी, ठीक है, क्या है, ऑप्शन सी राइट आंसर है। मींस जो हमारी स्टेटमेंट ए बी एंड जो डी स्टेटमेंट है वो राइट है, बाकी जो है स्टेटमेंट रॉन्ग है, ठीक है। लास्ट स्टेटमेंट क्या थी हमारे पास, cost of production and infrastructure cost is very low. जी नहीं, जो कॉस्ट होती है, ठीक है, वो किस तरह की होती है, ज्यादा आती है। जो भी इसके इक्विपमेंट्स यूज किए जाते हैं, कंट्रोल जो एनवायरमेंट लेबोरेटरीज की जरूरत होती है इसके लिए, तो इसकी जो कॉस्ट है वो क्या है, ज्यादा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन असर्शन दिया गया है, रीजन दिया गया है, ठीक है। असर्शन दी है हमारे पास, rejuvenation is an effective technology for improving productivity of unproductive orchards. ये क्या है, राइट है। रेजुविनेशन की जाती है, क्या किया जाता है, जो भी ओल्ड स्टेम होते हैं, ब्रांचेस होती हैं, या कई बार जो पूरा का पूरा प्लांट होता है उसको क्या कर दिया जाता है, उसको कट कर दिया जाता है ताकि उसमें फिर से क्या हो, फिर से स्प्राउटिंग होकर न्यू ब्रांचेस उसमें आए, जिससे कि क्या हो, जो डेड ब्रांचेस हो वो सारी रिमूव हो जाती है, नई ब्रांचेस आती हैं तो वो ज्यादा प्रोडक्टिव और ज्यादा प्रोडक्शन फिर देने लगता है, ठीक है। तो ये क्या है, राइट है। क्या क्या कहा जाता है उस प्रोसेस को, रिजुविनेशन कहा जाता है, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट क्या दी गई है, रीजन दिया गया है कि rejuvenation does not benefit trees affected by disease, heart rot and cold injury. ये भी क्या है, राइट स्टेटमेंट है कि जिसमें हम रेजुविनेशन करते हैं जिन ट्रीज में, रेजुविनेशन प्रोसेस हम करते हैं उसमें क्या होता है, ठीक है, उसमें क्या होता है, जो रेजुविनेशन है उससे कोई भी बेनिफिट नहीं होता कि वो किसी तरह का डिजीज रेजिस्टेंस वहां पर डेवलप करता है, ठीक है, वो किसी भी तरह का डिजीज रेजिस्टेंस डेवलप नहीं करता, तो उससे कोई भी डिजीज से हम वहां पर उसे बचा नहीं सकते प्लांट को रेजुविनेशन से, ठीक है। तो ये क्या है, राइट है। क्या कहा गया है, रेजुविनेशन डज not benefit. जी हाँ, उसका कोई बेनिफिट नहीं होता है रेजुविनेशन का। किस चीज में बेनिफिट नहीं होता है, डिजीज, हार्ट रॉट और कोल्ड इंजरी से बचाने में उसका कोई भी रोल नहीं होता है। क्या रोल होता है उसका, प्रोडक्शन होता है। तो दोनों स्टेटमेंट्स क्या है, राइट स्टेटमेंट है, बट are क्या है, इसकी स्टेटमेंट की जो असर्शन है, आर इसकी एक्सप्लेनेशन नहीं है, ठीक है। Both A and R are true but R is the not the correct explanation, ठीक है, R is not the correct explanation of A. तो ऑप्शन कौन सा है राइट इसमें, ऑप्शन बी क्या है इसमें राइट है, ठीक है। दोनों स्टेटमेंट क्या है, राइट है, बट are जो है ए का करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, biting and chewing type of mouth part are present in, किसमें प्रेजेंट होते हैं, जल्दी से कमेंट कीजिए, ठीक है। अगर आपने हमारी पिछली वीडियो देखी होगी उसमें भी ये क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है, जो पिछला इसका हमने पेपर सॉल्व किया था, ठीक है, उसमें भी ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। कौन सा है जो biting and chewing type of mouth part है, किसमें प्रेजेंट होता है, ठीक है। इसी के साथ मैं आपको बता दूं कि जो कौन से होती हैं, हाउस फ्लाई होती हैं। हाउस फ्लाई में कौन सा प्रेजेंट होता है, sponging and sucking type mouth part. कौन सा होता है, स्पॉन्जिंग एंड सकिंग टाइप। इसमें प्रेजेंट होता है ये, ये प्रेजेंट होता है हाउस फ्लाई में। फिर होता है बग्स में। बग्स में किस तरह का होता है, पायरिसिंग एंड सकिंग टाइप का। कौन सा, बग्स हो गए, मॉस्किटोज हो गए, उसमें कौन सा piercing and sucking type mouth part उनमें प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, मॉस्किटोज में और बग्स में। फिर आते हैं कौन से, मॉथ्स। मॉथ्स में किस तरह के सिफोनिंग टाइप प्रेजेंट होते हैं। कौन से होते हैं, सिफोनिंग टाइप प्रेजेंट होते हैं। तो जो ग्रास हॉपर है, ग्रास हॉपर में क्या प्रेजेंट होते हैं, biting and chewing type of mouth part, ठीक है जी। जो एनएससीएल का पेपर होता है वो बाइलिंगुअल होता है, ठीक है, वो हिंदी में भी पूछा जाता है और इंग्लिश में भी पूछा जाता है, बाइलिंगुअल पेपर होता है, ठीक है जी हाँ। राइट आंसर है मधुरिमा राज जी आपका, किसमें, ग्रास हॉपर में, ठीक है। कौन से, बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप जो माउथ पार्ट होते हैं किसमें पाए जाते हैं, ग्रास हॉपर में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, National Centre for Integrated Pest Management NCIPM is located at, ठीक है, जो NCIPM है वो कहाँ पर लोकेटेड है, कौन सा है ये? नेशनल सेंटर फॉर IPM यानी कि इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट, कहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है? दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है और इसको एस्टेब्लिश किया गया था 12 फरवरी 1988 को, ठीक है। कब एस्टेब्लिश हुआ था ये याद रखना, 12 फरवरी 1988 को जो है National Centre for Integrated Pest Management को न्यू दिल्ली में एस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। जी हाँ, राइट आंसर है आपके कुसुम यादव जी, राइट आंसर है मधुरिमा राज जी, पलक साहू जी, जी हाँ, सुल्तानपुर न्यू दिल्ली में ये, ठीक है, महेश यादव जी राइट आंसर है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया हमारे पास, primitive living winged insect belonging to the order. जो प्राइमेटिव टाइप से जो इंसेक्ट मींस पुराने समय से जो फर्स्ट में भी थे, ठीक है, स्टार्टिंग टाइम से एवोल्यूशन के टाइम से जो इंसेक्ट्स हैं और किस तरह के हैं, विंग्ड इंसेक्ट हैं, मींस जिसमें क्या पाए जाते हैं, पंख उनमें पाए जाते हैं, वो इंसेक्ट मोस्टली किस ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, ठीक है, इनमें से किस ऑर्डर से बिलोंग करते हैं जो प्राइमेटिव लिविंग विंग्ड इंसेक्ट हैं, ठीक है, किस ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है, एफिमेरोप्टेरा एंड जो ओडोनेटा है उनसे कौन से प्राइमेटिव विंग इंसेक्ट है इन ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। कौन कौन से आते हैं उसमें, उसमें आते हैं जैसे जो ड्रैगन फ्लाइज हैं, ठीक है, मोस्ट कॉमन इंसेक्ट होता है, ठीक है, ये किसके लिए जाने जाते हैं, इनकी क्या होती है, क्विक फ्लाइट होती है इनकी, ठीक है, और क्या किस तरह के क्विक रिस्पॉन्स करते हैं जब भी प्रीडेटर इनके पीछे आते हैं, ठीक है, जो भी होता है, ठीक है, प्रीडेटर जब इनके पास आते हैं, ठीक है, जब भी इनका क्या होता है अटैक को इन पे करता है तो क्या होती है इनकी क्विक फ्लाइट होती है, ठीक है, क्या होते हैं क्विक फ्लाइट वाले होते हैं, कौन सी ड्रैगन फ्लाइज हो गई, ठीक है, कौन सी है ड्रैगन फ्लाइज होगी। इसके अलावा जो डे फ्लाइज होती हैं, जो फिश फ्लाइज होती हैं, वो क्या है प्राइमेटिव लिविंग विंग्ड इंसेक्ट हैं, ठीक है, और किस ऑर्डर से, एफिमेरोप्टेरा और ओडोनेटा ऑर्डर से ये आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, in which part of insect body Johnston's organ are present, ठीक है, इंसेक्ट बॉडी में जॉन्स्टन ऑर्गन कहां पर प्रेजेंट होता है। जॉन्स्टन ऑर्गन क्या होता है, जिससे क्या करता है जो इंसेक्ट, वो क्या करता है, मीन्स सुनता है, ठीक है, क्या करता है।
ठीक है, कहाँ से, in which part of insect body, ठीक है, in which part of Johnston organ. Johnston organ का क्या काम होता है, जो जॉन्स्टन ऑर्गन का क्या काम है, हियरिंग का, ठीक है। मीन्स जो भी वाइब्रेशंस होती हैं, जो भी साउंड वेव्स होती हैं, वो कौन है, किसमें, कहाँ प्रेजेंट होती हैं, वो वो प्रेजेंट होती हैं सेंसरी ऑर्गन में, ठीक है, इंसेक्ट के सेंसरी ऑर्गन में प्रेजेंट होती है। जी हाँ, पलक साहू जी राइट आंसर है आपका। कहाँ पर प्रेजेंट होती है ये, एंटीना में, ठीक है। सेंसेशन का काम होता है तो सेंसरी ऑर्गन कौन सा होता है इंसेक्ट में, एंटीने क्या होता है, सेंसरी ऑर्गन होता है, और एंटीने में ही क्या होते हैं, जॉन्स्टन ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं, जिससे क्या करता है, जो वाइब्रेशन को फील करके वो आपस आसपास के जो साउंड्स को फील करता है इंसेक्ट, ठीक है। मीन्स हियरिंग का जिस तरह से हमारे में कान होते हैं सुनने के लिए, उनमें क्या होते हैं इंसेक्ट में जॉन्स्टन ऑर्गन, और कहाँ पर होते हैं वो, एंटीने में वो होते हैं, ठीक है, कहाँ पर होते हैं, एंटीने में होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट हमारे पास दी गई है असर्शन है, रीजन है, ठीक है। असर्शन है filter chamber is not found in aphid, की एफिड में फिल्टर चैम्बर नहीं पाया जाता, ये क्या है, रॉन्ग आंसर है। एफिड में क्या होता है, फिल्टर चैम्बर पाया जाता है, ठीक है, और वो फिल्टर चैम्बर क्या करता है, filter chamber is in aphid, sorry in, in होगा यहाँ पर, ठीक है। Filter chamber in aphid allows excess water to pass directly from anterior part of the stomach to the intestine by diffusion. ये क्या है, इसका फंक्शन है, क्या करता है, पास करता है वाटर को कहाँ से, anterior part of stomach to intestine, ठीक है, स्टमक से इंटेस्टाइन में क्या करता है, पास करता है, ठीक है, कहाँ के लिए पास करता है, एंटीरियर पार्ट ऑफ स्टमक से लेकर के इंटेस्टाइन में डिफ्यूजन के थ्रू क्या करता है, पास करता है, ठीक है। बट क्या कौन करता है, फिल्टर चैम्बर, यानी कि वो क्या है, प्रेजेंट होता है। तो फर्स्ट क्या है, रॉन्ग स्टेटमेंट है, क्या कहा जाता है इसमें कि not found in aphid, but aphid में क्या होता है, वो पाया जाता है। तो क्या है, फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, बट सेकंड क्या है, राइट है, ठीक है। A is correct but R is not correct, ठीक है। याद रखना फिल्टर चैम्बर एफिड में पाया जाता है और वो किस लिए काम में आता है, वो स्टमक से जो इंटेस्टाइन होती है वहां के लिए डिफ्यूजन के थ्रू है वाटर को पास करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है common polyphagous crop pest are, ठीक है। पॉलीफेगस क्रॉप पेस्ट कौन से होते हैं, पॉलीफेगस मीन्स जो क्या करते हैं, एक ही इंसेक्ट जब बहुत सारी क्रॉप पे, ठीक है, मोर देन टू क्रॉप या मोर देन वन क्रॉप पे क्या करते हैं, जब इन, कोई फीड करता है, कोई इंसेक्ट फीड करता है, तो उसे क्या कहते हैं, पॉलीफेगस। पॉलीफेगस मीन्स अलग अलग टाइप का फूड जो लेते हैं, ठीक है, अलग अलग टाइप का जो फूड लेते हैं उन्हें क्या कहते हैं, पॉलीफेगस पेस्ट कहा जाता है, ठीक है। तो जो, ठीक है, <coughs> कौन से हैं इसमें जो पॉलीफेगस क्या है, पेस्ट है।
तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा है? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। कौन सा है? डेजर्ट लोकेस्ट, डेजर्ट लोकस्ट है, साथ साथ में कॉटन बॉल वॉर्म है और कौन सा है? रेड हेरी कैटरपिलर है। ठीक है, ये किस तरह के हैं? ये पॉलीफेगस पेस्ट हैं, ये अलग अलग टाइप के फूड इंजेस्ट कर लेते हैं। ठीक है, डेजर्ट लोकस्ट है, कॉटन बॉल वॉर्म है और रेड हेरी कैटरपिलर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट में भी क्या है हमारे पास स्टेटमेंट दी गई है। ठीक है, कौन सी स्टेटमेंट है? फर्स्ट है caddis flies belonging to order Trichoptera. Caddis fly किस ऑर्डर से आती है? ट्राइकोप्टेरा। ये क्या है? राइट स्टेटमेंट है। किस ऑर्डर से होती हैं जो कैडिस फ्लाइज होती हैं? वो होती हैं कहाँ से? ट्राइकोप्टेरा से हैं। ठीक है, और जो दूसरी स्टेटमेंट है fruit flies do not belonging to order Diptera, ये क्या है? रॉन्ग जी है। जो फ्रूट फ्लाई होती है वो किससे आती है? डिप्टेरा से। कहाँ से? डिप्टेरा ऑर्डर से है। तो क्या है फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है? राइट है। ठीक है, statement one is true but statement two is false. ठीक है, याद रखना जो कैडिस फ्लाइज है कहाँ से? ट्राइकोप्टेरा से है, और जो फ्रूट फ्लाइज कहाँ से हैं? डिप्टेरा ऑर्डर से हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है प्लांट ओरिजिन इंसेक्टिसाइड्स आर। ठीक है, जल्दी से कमेंट कीजिए इनमें से कौन कौन से प्लांट ओरिजिन के इंसेक्टिसाइड हैं जो प्लांट से एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं। ठीक है, जो प्लांट से एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं। ठीक है, निकोटीन, आर्सेनिकल्स, पायरिथ्रम, ठीक है, फॉस्फामिडोन और रोटिनॉन। ठीक है, कौन कौन से इनमें से हैं? ठीक है, ऑप्शन दिए गए हैं आपके पास, कौन सा इसमें से राइट ऑप्शन है जल्दी से कमेंट करके बताइए कौन से प्लांट ओरिजिन के इंसेक्टिसाइड्स हैं। ठीक है, तो कौन कौन से हैं इसमें जो प्लांट ओरिजिन के जो इंसेक्टिसाइड्स हैं? एक कौन सा है? निकोटीन। ठीक है, ये भी कहाँ से? प्लांट ओरिजिन का है। ठीक है, पायरिथ्रम भी क्या है? प्लांट ओरिजिन का है। रोटिनोन भी क्या है? प्लांट ओरिजिन का, यानी कि A C and E right answer है। ठीक है, तो ऑप्शन सी क्या है इसका राइट आंसर है, ए सी एंड जी हाँ राइट आंसर है आपके ऑप्शन जो ए है, ए क्या है? ए निकोटीन एंड पायरिथ्रम और रोटिनोन। ठीक है, तीनों है जी। ठीक है, कौन से हैं तीनों, किसके हैं ये? प्लांट ओरिजिन के हैं। ठीक है, प्लांट से एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है sorghum crop is commonly attacked by. जो सोरघम क्रॉप है जो मोस्ट कॉमन है उसका कौन सा पेस्ट है जो कॉमनली उसको अटैक करता ही करता है। ठीक है, तो कौन सी है? जो व्हाइट आंट्स होती हैं। ठीक है, व्हाइट आंट्स और जो टर्माइट्स हैं क्या करते हैं, सोरघम क्रॉप को मोस्टली क्या करते हैं, अटैक करते हैं। इसके क्या है एक तरह के वो कंटिन्यूसली अफेक्ट करते हैं। जहां पर भी सोरघम लगा होता है, ठीक है, वहां पर मोस्टली किसका खतरा रहता है, किसका खतरा रहता है वहां पर? व्हाइट आंट्स का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है लिस्ट है दी गई हुई, ठीक है, लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच करना है, ठीक है। इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, यानी कि larvae burrow onto the apple fruits and feed on the pulp. कौन से होते हैं वो? कॉडलिंग मॉथ होते हैं, जिनके लार्वा कहाँ पर होते हैं, एप्पल के फ्रूट्स पर होते हैं और उसी के फ्रूट का जो पल्प होता है उस पर फीड करते हैं। कौन से होते हैं वो? कॉडलिंग मॉथ होते हैं। फिर आता है pink colour encrustation on apple fruit. जो पिंक कलर की एनक्रस्टेशन होती है एप्पल फ्रूट के ऊपर, एप्पल के फ्रूट की स्किन के ऊपर, वो किसकी वजह से होती है, ठीक है, किसकी वजह से, उसे क्या कहते हैं, सैन जोस स्केल उसे कहते हैं। जो स्केलिंग होती है, जो एनक्रस्टेशन होती है, जो वहां पर धारियां बनी होती हैं, वो किसकी होती हैं, वो वो होती हैं सेंट जोस स्केल उसे कहा जाता है। फिर आता है ashy coat on apple stem with galled root, ठीक है, बहुत ही सिंपल सा है, कौन सा है ये, वूली एफिड है, ठीक है, किस तरह का एशी कोट बनाता है वो, ठीक है। जहाँ आपको ये हार्ड लग रहा है बट ये क्या है ना, सिंपल पेपर है, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो स्टेटमेंट्स होती हैं उसमें थोड़ा आप कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है, जो असर्शन होता है, रीजंस होते हैं, उसमें थोड़े कंफ्यूजन हो जाता है, बट अगर ठीक से देखा जाए तो उतना हार्ड लेवल का पेपर नहीं होता है। बाकी जो दूसरे पेपर थे उनसे जो है इस साल का जो ये पेपर है 2022 का, ये क्या है, थोड़ा सिंपल है। 23 में क्या था, थोड़ा इससे कम्प्लेक्स पेपर आया था, ठीक है। कौन सा है, ashy coat on apple stem galled root के साथ, कौन सा, वूली एफिड होता है। फिर circular bore hole on apple stem, ठीक है, जो एप्पल स्टेम पे होल बोर कर देते हैं, ठीक है, जो एप्पल स्टेम पे होल्स कर देते हैं वो कौन से होते हैं, वो होते हैं एप्पल स्टेम बोरर। कौन से होते हैं वो, एप्पल स्टेम बोरर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। The first Indian cooperative society act was passed in the year, किस ईयर में पास हुआ? द फर्स्ट इंडियन कौन सा है, first Indian cooperative society act, ठीक है, इंडियन कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट कब पास हुआ था? ये हुआ था पास 1904 में। कब हुआ था? 1904 में। इसके बेसिस पे इंडिया में जो भी बनाई जाती है, फार्मर कोऑपरेटिव सोसाइटीज बनाई गई हैं, ठीक है। आजकल आपने बहुत देखा होगा, बहुत सी क्या है, फार्मर कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं, ठीक है, क्या है, बहुत सारी फार्मर कोऑपरेटिव सोसाइटी, इस तरह की अदर जो भी कोऑपरेटिव सोसाइटीज होती हैं उनके लिए जो रूल्स एंड रेगुलेशन दिए गए हैं वो किस एक्ट के अंडर है, इंडियन कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट के अंदर है, कि किस तरह की एस्टेब्लिशमेंट की जानी चाहिए, किस तरह के उनको काम करने हैं, कौन कौन से इन्हें क्या करना है, रूल्स फॉलो करने हैं, ठीक है, उसे क्या कहा जाता है, कोऑपरेटिव। जी हाँ, राइट आंसर है आपका लवकुश राजपूत जी, पलक साहू जी, राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी 1904 में कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट पास हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं।
जो इस क्वेश्चन को क्या कर दिया गया था, 75 क्वेश्चन को ड्रॉप कर दिया गया था, ठीक है। इस पेपर में क्या है, बहुत से लगभग 6 से 7 क्वेश्चन इस पेपर में ड्रॉप कर दिए गए थे, या तो उनके क्या थे ऑप्शंस गलत थे, या जो है क्वेश्चंस इनअप्रोप्रिएट, या उसमें कोई गलती थी, ठीक है। बहुत सी स्पेलिंग मिस्टेक भी की गई थी जिसकी वजह से इन क्वेश्चंस को ड्रॉप कर दिया गया था, ठीक है, और मार्क्स अलॉट कर दिए गए थे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को ड्रॉप कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following represent comprehensive cost of cultivation. जो कॉम्प्रिहेंसिव कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन है मींस स्टार्टिंग से लेकर के सोइंग से लेकर के हार्वेस्टिंग तक की जो भी कॉस्ट आती है, ठीक है, उसको किससे डिनोट किया जाता है, उसे क्या कहते हैं, कॉम्प्रिहेंसिव कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन है, तो उसे कॉस्ट सी, ठीक है, कॉस्ट सी से उसको डिनोट किया जाता है। क्या इसका राइट आंसर ऑप्शन है डी, कॉस्ट सी से कॉम्प्रिहेंसिव कॉस्ट को डिनोट किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास, which of the following is correct. इनमें से कौन सी करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है, इनमें से कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है, तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा है, ऑप्शन सी। कौन सी पूछी गई थी, एमसी कर्व मींस जो marginal cost curve is a continuous falling curve, ठीक है, ये क्या है, रॉन्ग है, ठीक है। एबीसी यानी कि जो कौन सी होती है, average variable cost curve line about average कौन सी टोटल कॉस्ट, ठीक है। और राइट कौन सी statement, when marginal cost curve is below average total cost curve, ठीक है, तो जो एवरेज टोटल कॉस्ट कर्व क्या होती है वो फॉलो हो रही होती है। जी हाँ, ये क्या है, राइट स्टेटमेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, a molecule causing plant disease having spiral और helical structure and culturable on artificial nutrient medium is associated with, ठीक है। एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म का क्या दिया गया है यहाँ पर जिक्र किया गया है, ठीक है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म का जिक्र किया गया है, कौन सा, a molecule causing plant disease, क्या करता है, प्लांट डिजीज वो कॉज करता है, साथ ही साथ क्या है उसकी मॉर्फोलॉजी स्पाइरल और हेलिकल स्ट्रक्चर होता है उसका। किस तरह का स्ट्रक्चर होता है, स्पाइरल होता है, कौन सा स्पाइरल स्ट्रक्चर होता है, हेलिकल स्ट्रक्चर होता है, और उसको आर्टिफिशियली न्यूट्रिएंट मीडिया में कल्चर किया जा सकता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। कौन सा होगा, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। कौन सा है वो ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म स्पाइरोप्लाज्मा, ठीक है। स्पाइरोप्लाज्मा किस तरह का होता है, स्पाइरल शेप का होता है, हेलिकल स्ट्रक्चर होता है और न्यूट्रिएंट मीडिया में इसे कल्चर किया जा सकता है। साथ में क्या करता है ये, डिजीजेस कॉज करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, which systemic fungicide is use as a seed treatment to control loose smut of wheat, ठीक है। लूज स्मट ऑफ व्हीट क्या है, इंपॉर्टेंट उसकी एक डिजीज है, ठीक है, डेजिग्नेटेड डिजीज है, कौन कॉज करता है इसे, ठीक है। लूज स्मट ऑफ व्हीट, जल्दी से इसका आंसर दीजिए, किसका सीड ट्रीटमेंट करके लूज स्मट ऑफ व्हीट को रोका जा सकता है, किस चीज का सीड ट्रीटमेंट करके, कौन सा केमिकल, ठीक है, थाइबेंडाजोल है, कार्बोक्सिन है, मेटालेक्सिल या ट्राइडीमेफोन, कौन सा है।
जी हाँ, राइट आंसर है आपका मधुरिमा राज जी बी, ठीक है, कार्बोक्सिन। कार्बोक्सिन ठीक है, कौन सा है, ट्रेड नेम क्या है इसका, विटावेक्स के नाम से ये मिलता है। किससे, विटावेक्स के नाम से मिलता है। क्या केमिकल कंपोजिशन इसका, कार्बोक्सिन है ये, ठीक है। और साथ ही साथ क्या ये जो लूज स्मट डिजीज होती है उसके अगेंस्ट सीड ट्रीटमेंट किया जाता है, ठीक है। लूज स्मट कौन कॉज करता है, फंगस कॉज करता है। कौन सा फंगस कॉज करता है, जो अस्टिलेगो न्यूडा ट्रिटिसी है वो loose smut of wheat cause करता है। तो कार्बोक्सिन से सीड ट्रीटमेंट करके उसे रोका जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, इस क्वेश्चन को भी क्या है, ड्रॉप कर दिया गया था, ठीक है। इसमें क्या था, कॉलोनोसाइटिक लिखा था, यहाँ पर क्या आना था, सिनोसाइटिक होता है मोस्टली। जो भी माइसीलियम है क्या कहते हैं, सिनोसाइटिक माइसीलियम होता है मोस्टली। यहाँ पर है कॉलोनोसाइटिक, ठीक है, क्या लिखा गया है यहाँ पर था, कॉलोनोसाइटिक मोस्टली, तो क्या होता है, सिनोसाइटिक माइसीलियम होता है, ठीक है। जानते होंगे आप लोग किस तरह का होता है, सिनोसाइटिक माइसीलियम होता है, ठीक है। सिनोसाइटिक मीन्स जिसमें सेप्टा प्रेजेंट नहीं होते मोस्टली, जो हाइफे होते हैं, ठीक है, जिससे क्या बनते हैं, माइसीलियम बनते हैं। जो भी फंगस के हाइफे होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक तो सेप्टेट होता है जिसमें क्या प्रेजेंट होते हैं, सेप्टा, यानी कि फ्रेगमेंट करने के लिए एक स्पेसिफिक सेप्टाज उसमें प्रेजेंट होते हैं, जहां से क्या होता है वो क्या होता है, टूट जाता है, ठीक है। जो हाइफे होता है वहां से सेप्टा से डिवाइड हो जाता है। तो एक तो सेप्टेट होते हैं, दूसरे होते हैं एसेप्टेट हाइफे, ठीक है, सेप्टेट और एसेप्टेट हाइफे होता है। और जो एसेप्टेट हाइफे होते हैं उन्हीं को क्या कहते हैं, सिनोसाइटिक। एसेप्टेट हाइफे से जो माइसीलियम बनता है उसे क्या कहते हैं, सिनोसाइटिक माइसीलियम उसे कहा जाता है। इस क्वेश्चन को क्या कर दिया गया था, ड्रॉप कर दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, what should be the optimum temperature range for the growth of mesophilic bacteria. क्या पूछा गया आपसे, मेसोफिलिक बैक्टीरिया। जी हाँ Palak Sahu ji, septate and aseptate type के हाइफे होते हैं, ठीक है। और जो एसेप्टेट टाइप के होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, सिनोसाइटिक कहा जाता है। क्या है यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया, जो साइक्रोफिल सॉरी जो मीजोफिलिक बैक्टीरिया है, मीजोफिलिक बैक्टीरिया किस टेम्परेचर रेंज पे वो सर्वाइव कर जाते हैं। ऑप्टिमम टेम्परेचर कौन सा होता है उनकी ग्रोथ के लिए, किसकी, जो मीजोफिलिक बैक्टीरिया है, तो कौन सा होता है, 25 टू 40 डिग्री सेल्सियस। इसमें क्या रहते हैं, मीजोफिलिक बैक्टीरिया इस टेम्परेचर रेंज पर सर्वाइव कर जाते हैं, ठीक है। मीजोफिलिक बैक्टीरिया इस टेम्परेचर रेंज पर सर्वाइव कर जाते हैं। फिर आता है 5 से 10 डिग्री का, ठीक है, 5 से 10 डिग्री टेम्परेचर क्या है, एक लो टेम्परेचर है। यहाँ पर जो सर्वाइव करते हैं उन्हें क्या कहते हैं, साइक्रोफिलिक बैक्टीरिया उन्हें कहा जाता है। क्या कहा जाता है उन्हें, साइक्रोफिलिक बैक्टीरिया कहा जाता है, जो लगभग लो टेम्परेचर पर रहते हैं, 5 डिग्री से 10 डिग्री। जी हाँ, राइट आंसर है आपका महेश यादव जी, पलक साहू जी, मधुरिमा राज जी, ठीक है, राइट आंसर है आपका, ठीक है, कौन सा, 25 टू 40 डिग्री सेल्सियस में मेसोफिलिक बैक्टीरिया रहते हैं, 5 टू 10 डिग्री सेल्सियस में कौन से साइक्रोफिलिक बैक्टीरिया रहते हैं, और जो हायर टेम्परेचर में रहते हैं जैसे 45 से 70 डिग्री सेल्सियस तक जो सर्वाइव कर जाते हैं उन बैक्टीरिया को क्या कहा जाता है, थर्मोफिलिक बैक्टीरिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है उन्हें, थर्मोफिलिक या हीट लविंग कहा जाता है, और इन्हें क्या कहा जाता है, कोल्ड लविंग कहा जाता है। जो इन दोनों की मीडियोकर कैटेगरी होती है वो कौन सी होती है, मेसोफिलिक, और जो 25 से 40 डिग्री टेम्परेचर में सर्वाइव कर जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है स्टेटमेंट्स हमारे पास, ठीक है, Barberries plant does not play any role in the perpetuation of Puccinia graminis species, ठीक है, जो बारबेरीज होती हैं उनका कोई भी रोल नहीं होता है, जो भी स्प्रेड होते हैं कौन है, पक्सीनिया ग्रेमिनिस ट्रिटिसाई, यानी कि जो रस्ट का फंजाई है, ठीक है, जो क्या कॉज करता है, ब्लैक रस्ट ऑफ व्हीट, यानी कि स्टेम रस्ट कॉज करता है, वो उसमें बारबेरी का कोई रोल नहीं होता है। सेकंड स्टेटमेंट दी गई है, rust pathogen spread from plant to plant mostly by wind blown spore, ठीक है, दो स्टेटमेंट्स हमारे पास इसमें दी गई है, तो इसका राइट आंसर क्या है, स्टेटमेंट इसका जो स्टेटमेंट वन क्या है वो फॉल्स है, ठीक है, स्टेटमेंट टू क्या है, राइट है, ठीक है, स्टेटमेंट टू क्या है, राइट है। किससे थ्रू स्प्रेड होते हैं वो, किसके थ्रू स्प्रेड होते हैं, वो स्प्रेड होते हैं मोस्टली एयर के थ्रू स्प्रेड होते हैं, ठीक है। और जो बारबेरी प्लांट होते हैं वो क्या करते हैं, परपेचुएशन नहीं करते, वो क्या करते हैं, उसको हार्बर करते हैं, ठीक है। जो ऑफ सीजन में जब उसको व्हीट नहीं मिलता तो वो क्या करते हैं, वहां पर रेस्ट करते हैं, ठीक है। क्या है उसका एक अल्टरनेटिव ये होस्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, ग्रीन हेयर, इसे भी क्या कर दिया गया था, इस क्वेश्चन को ड्रॉप कर दिया गया था, ठीक है, ड्रॉप कर दिया क्योंकि यहाँ पर ग्रीन हेयर लिख दिया गया था, ठीक है। ग्रीन ईयर होता है जो भी डिजीज है किसमें होती है, वो पर्ल मिलेट में होती है। किसमें, ग्रीन ईयर ऑफ बाजरा आपने सुना होगा, ठीक है, पर्ल मिलेट में होती है। इस क्वेश्चन को ड्रॉप कर दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, Which of the following is not associate to cause wilt disease in plant, ठीक है, कौन सा जो फंगस है वो विल्ट डिजीज प्लांट में कॉज नहीं करता। जैसे फ्यूजेरियम है, फ्यूजेरियम भी करता है, राल्स्टोनिया भी करता है, वर्टिसिलियम भी, ये भी क्या है किसी ना किसी स्पीशीज में ये विल्ट डिजीज कॉज करते हैं, ठीक है। क्या पूछा गया, जो कॉज नहीं करता है, ठीक है, कॉज करता नहीं पूछा गया आप लोगों से, क्या पूछा गया, जो कॉज नहीं करता, is not associated to cause wilt, ठीक है, जो कॉज नहीं करता है, जो फ्यूजेरियम भी कॉज करता है विल्टिंग, राल्स्टोनिया भी करता है, वर्टिसिलियम जो स्ट्रेप्टोमाइसिस होता है, ठीक है, स्ट्रेप्टोमाइसिस विल्ट कॉज नहीं करता, ये क्या करता है, जैसे एप्पल सॉरी जो स्कैब हो गया, ठीक है, स्कैब डिजीज हो गई उसे कॉज करता है, जैसे स्ट्रेप्टोमाइसिस स्कैबिज होता है, पोटैटो में स्कैब कॉज करता है, ठीक है, तो विल्टिंग कॉज वो नहीं करता, बट जो कौन से होते हैं।
जी हाँ, राइट आंसर है आपका हॉर्टिकल्चर इज ऑकर। जी हाँ, बैक्टीरिया जो है ऑप्शन बी ये क्या है, राइट आंसर है। ये विल्टिंग कॉज प्लांट में नहीं करते, ठीक है। 85 क्वेश्चन है, इसको भी ड्रॉप कर दिया गया था। क्वेश्चन किस तरह का पूछा था कि कौन सा मैकेनिज्म है growth disruption of plant, mean जिससे हम कहेंगे कि प्लांट में ग्रोथ नहीं हो रही है, ड्वार्फिज्म है, रॉट्स है, इटियोलेशन, हाइपोप्लेसिया या विल्ट, ठीक है। इस क्वेश्चन को भी क्या कर दिया गया था, ड्रॉप कर दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, लिस्ट मैच करनी है, ठीक है। साइंटिस्ट के नाम दिए गए हैं और साथ ही उन्होंने कौन सी चीज को डिस्कवर किया हमें वो बताना है, ठीक है। कौन सा है, एम डब्ल्यू बेंजरिक है। कौन है, एम डब्ल्यू बेंजरिक। इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, ठीक है। एम डब्ल्यू बेंजरिक ने क्या किया था, फर्स्ट वायरस कंफर्म किया था। सबसे पहले वायरस किसने देखा, एम डब्ल्यू बेंजरिक ने देखा था, ठीक है। सेकंड आता है कौन सा, एंटोनी वैन लीवेनहॉक, ठीक है। लीवेनहॉक ने क्या किया था, सबसे पहले इन्होंने क्या किया था, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को, जी हाँ, ठीक है, किसे ऑब्जर्व किया था, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ऑब्जर्व सबसे पहले किसने किया था, एंटनी वैन लीवेनहॉक ने। और साथ ही में इन्होंने क्या बनाया था, उसके लिए एक माइक्रोस्कोप भी सबसे पहले बनाया था। जी हाँ, राइट आंसर है पलक साहब जी, आपका राइट आंसर है ऑप्शन सी राइट आंसर है, ठीक है। रॉबर्ट कोच ने क्या किया था, रॉबर्ट कोच ने कोच पोस्टुलेट्स दिए थे, ठीक है। पैथोजेनिसिटी से रिलेटेड उन्होंने कोच पोस्टुलेट दिए थे, किस तरह से एस्टेब्लिश होता है, ठीक है, ठीक है, कि किस तरह से एस्टेब्लिश होता है। फिर आता है टीजे बरिल। टीजे बरिल ने क्या किया था, discover bacterial disease of plant, ठीक है। जल्दी से कमेंट करके बताइए कि कौन सी फर्स्ट बैक्टीरियल डिजीज थी प्लांट में जो डिस्कवर की गई थी। जल्दी से कमेंट करके बताइए कि कौन सी बैक्टीरियल डिजीज सबसे पहले, ठीक है, टीजे बरिल ने डिस्कवर की थी। किसने, टीजे बरिल ने की थी। कौन सी वो डिजीज थी, जल्दी से कमेंट करके बताइए। फर्स्ट प्लांट बैक्टीरियल डिजीज कौन सी थी, ठीक है। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि कहां पर डिस्कवर हुई थी ये, ये डिस्कवर की थी इल, इलिनॉइस यूनिवर्सिटी में। कौन सी, इलिनॉइस यूनिवर्सिटी में डिस्कवर की थी। कब डिस्कवर हुई थी, ये डिस्कवर हुई थी 1877 और 85 तक, ठीक है। 1877 टू 1875 के बीच में इस डिजीज की डिस्कवरी पे काम किया गया था। फर्स्ट प्लांट की डिजीज, जी हाँ, राइट आंसर है Palak Sahu ji, fire blight of apple and pear, ठीक है, राइट आंसर है आपका, ठीक है, वेरी गुड। कौन से है disease, fire blight of apple and pear. कौन कॉज करता है, एरविनिया अमाइलोवोरा, ठीक है, कौन कॉज करता है, एरविनिया अमाइलोवोरा कॉज करता है, ठीक है, एरविनिया।
अमाइलोवोरा। ये क्या है? फर्स्ट प्लांट डिजीज थी। टीजे बरिल ने इसको डिस्कवर किया था। 1877 टू 1885 के बीच में ये डिस्कवर हुई थी, ठीक है। Right answer Madhurima Raji, fire blight of apple and pear, ठीक है। यूनिवर्सिटी ऑफ इलिनॉयस में इसको टीजे बरिल ने डिस्कवर किया था, ठीक है। जी हाँ, राइट आंसर है एरिविनिया अमाइलोवोरा इसको कॉज करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Which of the following is not a seeding machinery, ठीक है, इनमें से कौन सी सीडिंग मशीनरी नहीं है जिससे कि क्या नहीं की जाती, सीड सोइंग नहीं की जाती। कंट्री प्लॉ विद पोरा, जी हाँ, इससे क्या होगी, सोइंग की जाएगी। कंट्री प्लॉ है उसमें क्या लगा है, पोरा लगा है। पोरा क्या होता है, एक फनल लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसमें क्या कर दिए जाते हैं, सीड को रख दिया जाता है और उससे क्या गिरते रहते हैं, सीड्स साथ साथ में उससे गिरते रहते हैं। तो सीडिंग मशीनरी है, ठीक है। जीरो टिल ड्रिल है, इससे भी किया जाता है। एनिमल ड्रॉन डूफान जिसे कहते हैं, उससे भी क्या की जाती है, सोइंग की जाती है। तो राइट आंसर क्या होगा, मोल्ड बोर्ड प्लाव। ये क्या है, सॉइल टर्निंग प्लाव है, ठीक है। और ये क्या है, सिर्फ टिलेज का इक्विपमेंट है, इसमें सोइंग का कोई भी फैसिलिटी इसमें नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Among the following crops which has the highest mechanization index, ठीक है, किस क्रॉप में हाईएस्ट मैकेनाइजेशन इंडेक्स होता है, ठीक है। हाईएस्ट मैकेनाइजेशन इंडेक्स किस क्रॉप का होता है कि मींस जिसमें मैकेनाइजेशन इंडेक्स क्या होता है कि कितने वहां पर जो भी प्रैक्टिस की जा रही है उन प्रैक्टिस में कितना मशीनों का यूज किया जा रहा है और कितनी वहां पर ह्यूमन लेबर का यूज किया जा रहा है, उसका रेशो क्या कहलाता है, मैकेनाइजेशन, ठीक है, क्या कहते हैं उसे, मैकेनाइजेशन इंडेक्स उसे कहा जाता है, ठीक है। सबसे ज्यादा किसमें होता है ये, ये होता है व्हीट में। किसका मैकेनाइजेशन इंडेक्स सबसे ज्यादा है, व्हीट का जो है मैकेनाइजेशन इंडेक्स सबसे ज्यादा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, which of the following tillage equipment is a secondary tillage equipment. कौन सा टिलेज इक्विपमेंट है जो सेकेंडरी टिलेज में यूज किया जाता है, ठीक है। टिलेज आपको पता है दो टाइप की होती हैं, एक होती है प्राइमरी टिलेज और दूसरी कौन सी होती है सेकेंडरी टिलेज, ठीक है। प्राइमरी टिलेज मीन्स जब तक सीड बेड प्रिपरेशन तक जो भी हम फंक्शंस करते हैं, जो भी टिलेज ऑपरेशंस करते हैं, उसे क्या कहा जाता है, उसे प्राइमरी टिलेज कहा जाता है। और जो स्टैंडिंग क्रॉप पे हो गया, जैसे इंटरकल्चर हो गया, ठीक है, तो उसके बाद जो टिलेज ऑपरेशंस किए जाते हैं उस तरह के उसे क्या कहा जाता है, सेकेंडरी टिलेज कहा जाता है। तो सेकेंडरी टिलेज इक्विपमेंट्स इसमें से कौन सा है, ठीक है। ऑप्शन दिए गए हैं, मोल्ड बोर्ड प्लाव हो गया, कंट्री प्लाव हो गया, रोटावेटर हो गया। ये तीनों किस तरह के हैं, ये प्राइमरी टिलेज में यूज किए जाते हैं। जो कल्टीवेटर है, ठीक है, कल्टीवेटर <clears throat> किसमें यूज किया जाता है, ठीक है, कल्टीवेटर किस में यूज किया जाता है, सेकेंडरी टिलेज में यूज किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what will be the error degree of freedom for testing five varieties of wheat in Latin square design. ठीक है, लैटिन स्क्वायर में, लैटिन स्क्वायर डिजाइन में यानी कि एलएसडी जो कि क्या है, प्लॉट डिजाइन होते हैं। इस प्लॉट डिजाइन में अगर हम क्या लगा रहे हैं, पांच वैरायटीज लगाते हैं, व्हीट की पांच वैरायटीज लगाते हैं, तो उसमें एरर डिग्री ऑफ फ्रीडम उसमें कितना होगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन ए ट्वेल्व इसका राइट आंसर है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। In the yield of paddy, ठीक है, यहाँ पे क्या दी गई है आपकी डिफरेंट फील्ड से डिफरेंट यील्ड हुई है पैडी की। ठीक है, इतने जैसे कि सिक्स सिक्स टन हो गया, फोर पॉइंट नाइन टन हो गया, six point zero, five point eight, six point two ton per hectare है। ठीक है, इसका जो मोड है वो कितना होगा। ठीक है, क्या दिया गया है, कितना है मोस्टली इसका जो आंसर क्या है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, सिक्स इसका राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिस्ट वन है, लिस्ट टू है, जो इस क्वेश्चन को भी I think, हाँ जी हाँ, इस क्वेश्चन को ड्रॉप कर लिया गया था। ठीक है, इस क्वेश्चन को भी क्या कर दिया गया था, ड्रॉप कर दिया गया था। मोस्टली इस पेपर में सात क्वेश्चंस जो हैं ड्रॉप कर दिए गए थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। I T K is stands for, I T K stands for, ठीक है, क्या एब्रीविएशन दी गई है, I T के है, किस लिए I T के का यूज किया जाता है, एक्सटेंशन में इसका यूज किया जाता है, किस लिए यूज किया जाता है, इंडिजिनस टेक्निकल नॉलेज के लिए। मीन जो भी इंडिया में क्या है, जो भी टेक्निकल नॉलेज, जैसे आप देखते हैं कि जो भी गांव वाली जगह पर आप जाएंगे वहां पर क्या किया जाता है, ट्रेडिशनल नॉलेज एक तरह की होती है। ठीक है, साथ ही साथ ट्रेडिशनल नॉलेज के साथ साथ उनके पास क्या है, टेक्निकल नॉलेज, ठीक है, क्या होती है उनके पास टेक्निकल। जी मैं नहीं ड्रॉप कर रहा हूँ, ये क्वेश्चंस पहले ही ड्रॉप कर दिए गए हैं। ठीक है, सीयूईटी के ऑफिशियल वेबसाइट पे आप जाकर देख सकते हैं। इन क्वेश्चंस को क्या कर दिया गया था, ड्रॉप कर दिया गया था। इसमें या तो ऑप्शंस गलत थे या इसमें क्वेश्चन ही गलत तरीके से पूछ लिया गया था। ठीक है, जी हाँ, राइट आंसर है आपका कुसुम यादव जी, मधुरिमा राज जी, पलक साहू। ठीक है, राइट आंसर है कौन सा, इंडिजिनस टेक्निकल नॉलेज। ठीक है, मीन्स क्या होते हैं, जो गांव के लोग होते हैं, मोस्टली इंडिया में रूरल एरिया के जो भी लोग होते हैं वो किसी ना किसी तरीके से वहां पर क्या करते हैं, जैसे प्रिजर्वेशन के लिए उनके पास कुछ अलग स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है, अलग अलग स्ट्रक्चर में वो क्या करते हैं, अपने अनाजों को स्टोर करके रखते हैं, ठीक है, कोल्ड स्टोरेज की तरह वहां पर वो स्टोरेज करते हैं। तो क्या है, उनके पास अलग अलग तरह की क्या है, नॉलेज अवेलेबल रहती है। तो उससे क्या कहा जाता है, इंडिजिनस टेक्निकल नॉलेज उसे कहा जाता है। और क्या होती है, साथ ही साथ कुछ ट्रेडिशनल नॉलेज होती है, जैसे कि स्नेक बाइट्स के लिए क्या होती है, उनके पास मेडिसिन होती हैं, ठीक है, जो लोग होते हैं, ठीक है, लोकल लोग होते हैं, वो क्या करते हैं, जंगलों से इस तरह की जड़ी बूटियों के बारे में जानते हैं जो कि स्नेक बाइट में हेल्पफुल रहती है। तो इस तरह से क्या है, वहां पर अलग अलग तरह की नॉलेज प्रेजेंट होती है, जो IT के किस लिए यूज किया जाता है, इंडिजिनस टेक्निकल नॉलेज के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, दो स्टेटमेंट्स दी गई है हमारे पास, कौन कौन सी है। फर्स्ट स्टेटमेंट है, Kisan call centre are providing agriculture advice and information to the farmer across the country using toll free telephone number. जो टेलीफोन नंबर दिया गया है, ठीक है, <coughs> कौन सा है ये, अठारह सौ एक सौ अस्सी एक पाँच पाँच एक, ठीक है। कॉमनली आपने सुना होगा, ठीक है, टीवी पे एड्स भी आप लोगों ने देखी होगी कि कौन सा है, एक पाँच पाँच एक, ठीक है। इस नाम से आपने बहुत सारी क्या है इस नंबर की एड देखी होगी। तो किसान कॉल सेंटर का ये नंबर है, ठीक है, टोल फ्री नंबर है, ठीक है। इससे क्या किया जाता है, जो भी किसान है इस कॉल सेंटर में कॉल करके एग्रीकल्चर से रिलेटेड एडवाइस ले सकते हैं, सलाह ले सकते हैं, ठीक है। फर्स्ट स्टेटमेंट है, ये क्या है, राइट स्टेटमेंट है। सेकंड है, Kisan call centre was launched in the year 2008, ये क्या है, रॉन्ग है। 2008 में नहीं, जो किसान कॉल सेंटर है उसको कब एस्टेब्लिश किया गया था, किसान कॉल सेंटर को जनवरी 21, ठीक है, 21 जनवरी 2004 में एस्टेब्लिश किया गया था। कब किया गया था, 2004 में 21 जनवरी को एस्टेब्लिश किया गया था किसान कॉल सेंटर। तो ये सेकंड क्या है, रॉन्ग स्टेटमेंट है। किसने एस्टेब्लिश किया था, इसे एस्टेब्लिश किया था ministry of agriculture and farmer welfare ने किसान कॉल सेंटर को ग्यारह जनवरी सॉरी इक्कीस जनवरी <clears throat> 2004 को एस्टेब्लिश किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या दिए गए हैं आपके पास, यहाँ पर दिए गए हैं आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, लिस्ट वन है, लिस्ट टू है। ये एक्सटेंशन से रिलेटेड जब भी क्या करते हैं, जी हाँ महेश यादव जी राइट आंसर है आपका, 2004 में किसान कॉल सेंटर को एस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है, 21 जनवरी 2004 को एस्टेब्लिश किया था। नेक्स्ट देख लेते हैं, ये क्या है, ये कैटेगरीज होती हैं किसकी, जो भी जो भी पर्सन इन्वॉल्व होते हैं किसमें, मींस एक्सटेंशन एजुकेशन जो ले रहे होते हैं, जो ऑडियंस प्रेजेंट होती है, तो ऑडियंस किस तरह की होती है, डिफरेंट टाइप में, डिफरेंट टाइप में कैटेगराइज किया गया है, ठीक है, ठीक है, किसमें कैटेगराइज किया गया है उसको, उसको कैटेगराइज किया गया है अलग अलग कैटेगरीज में। जो भी ऑडियंस है, एक होते हैं इनोवेटर्स टाइप के, ठीक है, कुछ होते हैं अर्ली मेजोरिटी, कुछ होते हैं लेट मेजोरिटी, और कुछ को क्या कहा जाता है, लेगार्ड कहा जाता है, ठीक है। हमने यहाँ से सिलेक्ट करना है कौन सा क्या है, जो इनोवेटर्स हैं, इनोवेटर्स कौन से होते हैं, वेंचरसम, ठीक है, मीन्स जो साहसिक लोग होते हैं, जो क्या होते हैं, ज्यादा इन्वॉल्व रहते हैं, वही क्या कर पाते हैं, उन्हें क्या, वो क्या होते हैं, जो भी उन्हें बताया जाता है जल्दी से क्या कर लेते हैं, वो अडॉप्ट कर लेते हैं और उसमें नई नई चीजें वो खोजते हैं। तो उन लोगों को क्या कहा जाता है, इस तरह की ऑडियंस को क्या कहा जाता है, इनोवेटर्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है, ठीक है, इनोवेटर्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है, इनोवेटर्स कहा जाता है उन्हें, जो वेंचरसम लोग होते हैं, मीन जो साहसिक लोग होते हैं, जो जल्दी क्या हो जाते हैं, समझ जाते हैं और नई नई चीजों को ढूंढते रहते हैं उन्हें। सेकंड आता है early majority. Early majority means जो बताई गई चीजों को जल्दी से अडॉप्ट कर लेते हैं, वो कौन से होती हैं, अर्ली मेजोरिटी होते हैं। कौन से होते हैं वो, डेलिबरेटेड जो लोग होते हैं, ठीक है। कौन से होते हैं, जो सुविचारक लोग होते हैं, जिनके क्या होते हैं, जिनका माइंड थोड़ा शार्प होता है, इजीली समझ जाते हैं, उन्हें क्या कहते हैं, अर्ली मेजोरिटी। फिर आते हैं एक कैटेगरी ऑडियंस की, वो कौन सी होती है, लेट मेजोरिटी, ठीक है। लेट मेजोरिटी किसकी होती है, जो स्केप्टिकल्स होते हैं, ठीक है। किस तरह के होते हैं, स्केप्टिकल मीन जो कंफ्यूजन में रहते हैं, ठीक है। किस तरह के जो कंफ्यूजन में रहते हैं लोग, वो क्या कर पाते हैं, फिर लेट अडॉप्ट कर पाते हैं। जो थोड़े शंकास्पद लोग होते हैं, जो शंका में रहते, कंफ्यूजन में रहते हैं, लेट वो अडॉप्ट कर पाते हैं। फिर लास्ट कैटेगरी होती है लगार्ड्स की, ठीक है। लगार्ड्स किन्हें कहा जाता है, मीन्स जो क्या होते हैं, जिनके क्या है, मीन्स इजीली उनकी समझ में वो चीज़ नहीं आती जो उन्हें बताया जा रहा है, वो इजीली उसको अडॉप्ट नहीं कर पाते। मोस्टली जो ट्रेडिशनल लोग होते हैं वो टेक्निकल चीज़ों को क्या है, धीरे धीरे अडॉप्ट करते हैं, ठीक है। उनको क्या है, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो कौन सी कैटेगरी होती है, लगार्ड उसे कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट में असर्शन दी गई है, रीजन दिया गया है हमारे पास, ठीक है। फर्स्ट क्या है, असर्शन है, personal localite channel are local leaders and local people who belong to receivers own social system. Second reason क्या दिया गया है, extension agent are personal cosmopolite channels and are from outside the social system of receiver, ठीक है। जो व्यक्तिगत रूप से जो स्थानीय निवासी, ठीक है, स्थानीय नेता और जो स्थानीय लोग प्राप्त करता है, वे अपनी स्वयं की सामाजिक व्यवस्था से संबंधित होते हैं, ठीक है। ये असर्शन दी गई है। रीजन क्या दिया गया है, जो विस्तार अभिकर्ता व्यक्तिगत रूप से महानगरीय यानी कि कॉस्मोपोलाइट जिसे कहते हैं हैं और प्राप्तकर्ता की सामाजिक व्यवस्था के बाहर होते हैं। तो जो <clears throat> क्या है इसमें, जो इसका राइट आंसर है वो कौन सा है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है कि क्या है, दोनों राइट स्टेटमेंट्स है। कौन सी है, दोनों राइट स्टेटमेंट है, बट जो आर है इसका राइट एक्सप्लेनेशन एक ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, accepted ways of behaviour in societies are, कि किन किन।
ठीक है, कि मीन्स कौन कौन से समाज में इस तरह के बिहेवियर है जिनको समाज क्या करता है, एक्सेप्ट करता है। मीन्स किस तरह से अगर हम सोसाइटी में बताएं कि वो जल्दी अडॉप्ट कर लें, किस तरह के वहाँ के बिहेवियर को वो जल्दी अडॉप्ट कर लेते हैं, तो कौन से होते हैं, फोक वेज। ठीक है, कौन से हैं, फोक वेज है जो वहाँ की लोक रीति के हिसाब से अगर हम वहाँ को कुछ डेवलप कर रहे हैं, वहाँ पर किसी एरिया में रूरल डेवलपमेंट कर रहे हैं, तो उस तरह का जो बिहेवियर है जल्दी एक्सेप्ट किया जाता है। किस तरह का, फोक वेव या क्या कहते हैं उसे, लोक रीति कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, what is the ideal size of flash card preferred for a small group of 10 to 25 people. ठीक है, मींस मान लीजिए हम क्या कर रहे हैं, डेमोन्स्ट्रेशन दे रहे हैं, लगभग कितने का ग्रुप है, 20 से 25 लोगों का ग्रुप है, राइट। कितना है, 20 से 25 लोगों का, 10 से 25 लोगों का ग्रुप है। उतने लोगों के ग्रुप के लिए हम कितने साइज के जो फ्लैश कार्ड होते हैं, फ्लैश कार्ड्स क्या होते हैं, एक तरह का एक्सटेंशन में यूज किए जाने वाले कार्ड्स होते हैं, एक तरह के कैलेंडर्स होते हैं। ठीक है, इस तरह के कार्ड्स होते हैं, जैसे आपने देखा होगा कि स्कूल टाइम में क्या होते थे, क्या किया जाता था, हाथ धोने की टेक्निक्स बताई जाती थी, तो उसके लिए क्या होता था, एक छोटे छोटे पेपर के पीसेज होते थे, उसमें वो हाथ धोने की अलग अलग पोजिशंस, किस किस तरह से हाथ धोने हैं वो बताए होते थे। ठीक है, तो उस तरह से उनको एक के बाद एक क्या कर दिया जाता था, बच्चों को दिखा दिया जाता था। उन्हें क्या कहा जाता है, उन्हें फ्लैश कार्ड कहा जाता है। जो फ्लैश कार्ड का यूज किया जाता है वो कहाँ पर यूज किया जाता है, एक्सटेंशन में यूज किया जाता है। ठीक है, ठीक है, क्या कहा जाता है उसे, क्या कहा जाता है, फ्लैश कार्ड कहा जाता है। डेमोन्स्ट्रेशन के लिए वो यूज में लाए जाते हैं। ठीक है, और स्मॉल ग्रुप में उनको यूज किया जाता है, छोटे छोटे उसमें ग्राफिक्स बने होते हैं, उसमें पिक्चर के माध्यम से क्या किया जाता है, बताया जाता है। तो मोस्टली कितने साइज का, 10 इंटू ट्वेल्व इंच साइज का जो फ्लैश कार्ड है वो सफिशिएंट रहते हैं 10 से 25 लोगों के ग्रुप को डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, the process of conversion of subject matter into symbol is termed as. क्या है कि जो कन्वर्जन है, कौन सा, जो सब्जेक्ट मैटर है, मीन्स क्या है, सही से एक चीज लिखी हुई है, हमने क्या करना है उस टेक्स्ट फॉर्म को या उस चीज को, उस वाक्य को किसमें, सिंबॉलिक वे में हमने उसको रिप्रेजेंट करना है। ठीक है, हमने क्या करना है, एज अ सिंबल उसको रिप्रेजेंट करना है, तो उसे क्या कहा जाता है, एनकोडिंग कहा जाता है। क्या कहा जाता है, राइट आंसर क्या है इसका, एनकोडिंग कहा जाता है। जब उसी पिक्चर को क्या करते हैं, टेक्स्ट फॉर्म में या सब्जेक्ट मैटर में चेंज करते हैं, तो उसे क्या कहते हैं, डीकोडिंग कहते हैं। क्या कहा जाता है उसे, डीकोडिंग कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, लास्ट क्वेश्चन है इस पेपर का। The process of collecting and analyzing information from field and secondary sources in a short period of time is कि छोटे समय में कोई छोटा सा सर्वे करके, ठीक है, कंप्लीट एक किसी विलेज की या किसी एरिया की कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना, वहाँ की सोसाइटी के बारे में, वहाँ के रूरल के बारे में, वहाँ की जो भी <clears throat> उनकी कंडीशंस है उसके बारे में जो भी इंफॉर्मेशन इकट्ठी की जाती है, कम समय में जो इंफॉर्मेशन इकट्ठी की जाती है क्या कहा जाता है उसे? रैपिड रूरल अप्रेजल कहा जाता है। क्या कहा जाता है उसे? रैपिड रूरल अप्रेजल के थ्रू क्या कर सकते हैं, कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन कलेक्ट की जा सकती है किसी एरिया से, ठीक है, वहाँ के एरिया के बारे में, वहाँ के लोगों के बारे में, ठीक है। ठीक है, तो ये था हमारा आज का एग्जाम पेपर, ठीक है, जो हमने सॉल्व किया 2022 का ये एग्जाम पेपर है, ठीक है, CUET, CUET PG agriculture का। तो साथ ही में मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं CUET PG agriculture की, तो हमारा प्लेटफॉर्म Agriculture & GK आपके लिए इसके लिए एक Test Series लेकर आया है, ठीक है। इस Test Series में जो है आपको 30 प्लस फुल लेंथ के सब्जेक्ट वाइज इसमें आपको टेस्ट मिल जाएंगे, फुल लेंथ टेस्ट मिल जाएंगे, रियल टाइम एक्सपीरियंस होगा, ठीक है, साथ ही साथ मोस्ट रिलेवेंट क्वेश्चंस इसमें मिल जाएंगे आपको। जी महेश यादव जी, थ्योरी क्लासेस चलती हैं हमारे जो पेड कोर्सेज हैं, ठीक है, उसमें क्या होती है, कंप्लीट थ्योरी क्लासेस चलती हैं, ठीक है, तो आप हमारे कोर्सेज को परचेज कर सकते हैं, वहां पर आपको कंप्लीट थ्योरी क्लासेस मिल जाएंगी। जी हाँ, मोस्ट welcome, ठीक है। साथ ही साथ इंफॉर्मेशन सुन लीजिए आप, ठीक है, जो ये हमारी Test Series है इसमें आपको मोस्ट रिलेवेंट क्वेश्चंस मिल जाएंगे जो कि मोस्टली एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, मोस्टली एग्जाम में पूछे जाएंगे। कंप्लीट एनालिसिस आपकी की जाएगी, आपका रैंक आपको पता लग जाएगा किस रैंक है, क्या आपका परसेंटाइल है, आप कितना टाइम स्पेंड कर रहे हैं, ठीक है, और साथ ही साथ 1500 से ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज इसमें हैं और इसे आप परचेज कर सकते हैं सिर्फ 499 रुपए में, ठीक है। इसे परचेज करने के लिए आप हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हैं, ठीक है, या आप हमारी वेबसाइट agriculturegk.in पर जाकर इस Test Series को परचेज कर सकते हैं, या आप हमें इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना ना भूलें, ठीक है। जितने लोग हमारे साथ जुड़े थे वो अपना कमेंट जरूर करें, ठीक है। और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारा चैनल Agriculture & GK subscribe नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल Agriculture & GK को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट आपको समय पर मिलती रहे। तो इसी के साथ मिलते हैं अगली क्लास में।